हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का स्वागत है teaching pariksha के आज के इस वीडियो में, जिसमें फ्रेंड्स हम लोग हमारा bpsc के अंदर में जो 7th phase की आप लोगों की शिक्षक भर्ती है उसके लिए संपूर्ण GENERAL STUDIES की एक महा मैराथन करने वाले हैं लाइव पोल के साथ में। तो पूरा आप लोगों ने यहाँ पर में लाइव बना रहना है, आप लोगों को पोल मिलेगा, आप लोग पोल के साथ में कर सकोगे फ्रेंड्स पूरा का पूरा जो आप लोगों का सेशन है। साथ ही साथ जो बच्चा पूरा सेशन लाइव देखेगा उसके लिए एक टेस्ट भी रखी गई है, आपको एक टेस्ट मिलेगी, उस टेस्ट के आधार पर आप लोग ये जांच सकते हो कि आज के सेशन में आपने कितना सीखा। ठीक है, ऐसा ना हो कि बस पानी बह रहा है और जमीन कुछ नहीं सोख रही, ऐसा भी नहीं होना चाहिए। मतलब ज्ञान की गंगा बह रही है और दिमाग नामक जमीन जो है उसमें कुछ जा नहीं रहा, ऐसा भी नहीं होना चाहिए ना। तो उसके लिए टेस्ट जरूरी है, रिवीजन जरूरी है। तो आप लोगों को इसी चीज को ध्यान में रखकर जो बच्चा पूरा सेशन देखेगा उसके लिए एक लिंक दी जाएगी, ठीक है, सेशन के अंदर में उसके ऊपर में, मतलब उस लिंक के ऊपर में या फिर उस टेस्ट के ऊपर में जाकर आप लोग जो है अपनी ये देख सकते हो कि आप लोगों ने कितना सीखा, कितना आप लोगों ने जो है इस सेशन से हासिल किया है। तो ये बहुत अच्छी बात है, पूरा सेशन देखना है आप सभी लोगों ने, और ऐसे ही जो है फ्रेंड्स तरक्की करते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। पहले क्वेश्चन की तरफ में हम लोग जल्दी से आगे बढ़ते हैं। जैसे कि मैं यहाँ देख पा रहा हूँ फ्रेंड्स 800 से ज्यादा लोग हमारे साथ में यहाँ पर में जुड़ चुके हैं। तो आप लोग इस सेशन को जहां भी शेयर कर सकते हो अपने दोस्तों के साथ में, टेलीग्राम, फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, जहां जहां शेयर कर सकते हो जल्दी जल्दी से शेयर कर देंगे। 4000 प्लस का हमारा यहाँ पर में टारगेट है कि 4000 प्लस जो है यहाँ पर में लाइव बच्चा आना चाहिए, जल्दी जल्दी से सभी लोग। और आप लोगों में से जितने भी लोगों ने इस सेशन को लाइक कर दिया, जैसे मैं देख पा रहा हूँ फ्रेंड्स कि 1100 प्लस लोगों ने यहाँ पर मैं लाइक कर दिया है, तो आप सभी लोगों का भी बहुत बहुत धन्यवाद फ्रेंड्स। ठीक है, आप लोगों के सभी लोगों के इतने ज्यादा प्यार के लिए, क्योंकि यही चीज जो है वो हम लोगों को मोटिवेट करती है और ज्यादा और ज्यादा आप लोगों के लिए मेहनत करने के लिए। ठीक है, चलिए पहला क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर में, ठीक है, पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर में ये रहा। देखिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन में यही बोला गया है, arrange the following in the chronological order. भाई आप लोगों को कालानुक्रम में लगाना है इसको, सिंपल सी बात है, जो चीज पहले हुई उसको पहले करो, जो चीज बाद में हुई उसको बाद में करो। जैसे बचपन में आप बच्चे थे, बड़े हुए तो आप बड़े हो गए, जब आप बूढ़े हुए तो बूढ़े हो गए, सिंपल सी बात, ऐसे ही होता है ना। तो बेसिकली जो चीज पहले हुई वो पहले, ठीक है, जब मैं छोटा बच्चा था बड़ी शरारत करता था, छोटी चड्डी पहनता था, वैसा वाला कि जो जब मैं छोटा बच्चा था, मतलब सबसे पहली जो चीज हुई। तो यहां पर मैं इनमें से अगर हम लोग देखेंगे तो पूना पैक्ट आप लोगों को पता होना चाहिए 1932 में हुआ था, 1932 के अंदर में, ठीक है, 1932 के अंदर में हुआ था आपका। गांधी इरविन समझौता जो है ये 1931 के अंदर में हुआ था, 1931 में। क्रिप्स मिशन स्टैफोर्ड क्रिप्स के नेतृत्व में भारत के अंदर में कब आया था? 1942 के अंदर में आया था, ठीक है। इसी के बाद में क्विट इंडिया मूवमेंट चालू हुआ था, भारत छोड़ो आंदोलन इसके बाद चालू हुआ था, ठीक है, भारत छोड़ो आंदोलन, भारत भारत छोड़ो आंदोलन इसके बाद में स्टार्ट हुआ था, ठीक है। इसके बाद में सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट जो है आप लोगों का 1930 में हुआ था, 1930 में। तो अगर आप लोगों को लगाना हो तो यहां पर मैं जैसे देख पा रहा हूं फ्रेंड्स, पोल के अंदर में 49% लोगों ने सही आंसर लगा दिया है अब तक, जितने मेरे पास में डेटा आया है उस अनुसार। तो सबसे पहले आप लोगों की क्या होने वाला था, आप लोगों को पता है फ्रेंड्स की सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट 1930 आप लोगों का यहां पर में सबसे पहले आएगा, तो 4 सबसे पहले आना चाहिए, तो ये आंसर नहीं हो सकता, ये भी आंसर नहीं हो सकता, ठीक है। उसके बाद में गांधी इरविन समझौता आपका 1931 में हुआ था, 2 आना चाहिए आपका 4 के बाद में। देखो 4 के बाद 2 यहां भी दिया, यहां भी दिया हुआ है। अब बारी आती है क्रिप्स मिशन और आप लोगों का इसकी। तो क्रिप्स मिशन जो है वो 1942 का है, 1942 का है क्रिप्स मिशन, और 1932 का है पूना पैक्ट। तो पूना पैक्ट पहले हुआ था, मतलब 1 पहले आएगा, 3 बाद में आएगा। तो C is the correct answer. कितने लोगों का सही था हाथ ऊपर करके बता देंगे। और जैसे मैं यहाँ देख पा रहा हूँ 54% लोगों ने बिल्कुल सही आंसर दिया था यहाँ पर मैं, ठीक है। चलिए 54% लोगों ने बिल्कुल सही आंसर दिया था, तो वेरी गुड, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं हम लोग हमारे दूसरे क्वेश्चन की तरफ में। दूसरे क्वेश्चन में ही आप लोगों ने 1500 पार करवा दिया है, तो कॉन्ग्रेचुलेशन आप सभी लोगों को। ये क्वेश्चन का आंसर जिसने कर डाला उसकी लाइफ झींगा लाला, ठीक है। जल्दी बताओ इसका आंसर क्या होगा आपका, ठीक है। बहुत बढ़िया रवि कुमार, आपने पूरा का पूरा लिख भी दिया है कमेंट के अंदर में, सिविल, इरविन, पूना, क्रिप्स, बहुत बढ़िया। ऐसे ही लिखोगे, लिख लिख के प्रैक्टिस करोगे तो ज्यादा आपका फायदा होगा। वेरी गुड रवि, एंड बाकी लोगों को भी जिन भी लोगों ने लिख दिया है कमेंट में। चलिए बहुत बढ़िया, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में हम लोग यहाँ पर मैं आगे बढ़ चुके हैं friends. Where is the Himalayan mountaineering institute located? तो आप लोगों के आंसर्स आ गए हैं, ठीक है। उत्तरकाशी, दार्जिलिंग, धर्मशाला, ऊटी। तो आप लोगों का जो आंसर आया है मेरे पास में यहाँ पर में, जो मैक्सिमम लोग आंसर लगा रहे हैं वो बी लगा रहे हैं, और कुछ लोग हैं जो ए लगा रहे हैं, मतलब ए और बी के अंदर में लड़ाई हो रही है। मैं आपको बता दूं आंसर आप लोगों का इसका दार्जिलिंग होगा। क्यों होगा आप लोगों का बी आंसर, ध्यान से समझना आप लोग। एनसीईआरटी और bpsc दोनों का बताता हूं। एनसीईआरटी के अनुसार एनसीईआरटी में ये मेंशन किया हुआ है, ठीक है, नेहरू इंस्टीट्यूट ऑफ माउंटेनियरिंग का, जो कि उत्तरकाशी उत्तराखंड के अंदर में है। ये भी पूछ सकते हैं एग्जाम में, नेहरू इंस्टीट्यूट ऑफ माउंटेनियरिंग कहां पर में, उत्तरकाशी में, उत्तराखंड में, एनसीईआरटी में मेंशन है इसका, ठीक है, ये याद रखेंगे आप सभी लोग। नेक्स्ट पॉइंट जो है आप लोगों का फ्रेंड्स, हिमालय पर्वतारोहण संस्थान, ठीक है, आपका हिमालयन माउंटेनियरिंग इंस्टीट्यूट, ये कहां पर में, ये वाला इंस्टीट्यूट कहां पर में, तो ये दार्जिलिंग में है, पश्चिम बंगाल दार्जिलिंग के अंदर में। तो दोनों में फर्क है, इसीलिए आपको बार बार रिवाइज करवा रहा हूं ताकि आप लोग याद रख सके इसको लंबे समय तक। अगर नेहरू इंस्टीट्यूट ऑफ माउंटेनियरिंग आया तो उत्तरकाशी, अगर हिमालयन माउंटेनियरिंग इंस्टीट्यूट आया आप लोगों का, हिमालय पर्वतारोहण संस्थान, तो पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग शहर के अंदर में। दोनों के दोनों लिख दो ताकि आप लोगों को याद हो जाए यहां पर में, ठीक है। आयजा बोल रहे हैं उनका जवाब सही था, चलो बहुत अच्छी बात है, ऐसे ही जवाब आप लोगों को सही रखना है यहाँ पर मैं। भारत में हाथी परियोजना कब शुरू हुई थी, जल्दी से बताएंगे आप लोग। भारत के अंदर में हाथी परियोजना कब शुरू हुई थी? तो हाथी परियोजना इसके अलावा जो है फ्रेंड्स आप लोगों के 2 साल ऐसे दिए हुए यहाँ पर में जिसमें कुछ ना कुछ तो हुआ था, तो क्या हुआ था जल्दी बताओ आप लोग यहाँ पर में। 2 साल ऐसे भी है जिसके अंदर में कुछ तो हुआ था।
जी। तो आप लोगों को पता होना चाहिए फ्रेंड्स कि 1972 में वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट आया था आप लोगों का, ठीक है, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट, ठीक है। 1972 में प्रोजेक्ट टाइगर आया था आपका, प्रोजेक्ट टाइगर, प्रोजेक्ट टाइगर, ये याद रखना है आप लोगों ने। और यहां पर मैं जब हम हाथी परियोजना की बात कर रहे हैं, हाथी परियोजना, तो आप लोगों का हाथी परियोजना जो है ये 1992 में हुआ है। एक करंट अफेयर से क्वेश्चन जोड़ना चाहूंगा आपको, आप बताइए हाथी की बात निकली है तो दूर तक जाएंगी, आपको बताना है कि गज उत्सव, गज उत्सव कहां मनाया गया है। जिसने बता दिया भाई मान जाएंगे उसको। गज उत्सव कहां मनाया गया है ये कमेंट में आंसर करके बताइए। करंट अफेयर में मैंने आप लोगों को पढ़ाया था गज उत्सव कहां पर मनाया गया था, ठीक है। वैसे 1975 वाला भी अगर आप लोग बोलोगे तो मैं आप लोगों को बता सकता हूं फ्रेंड्स कि जो घड़ियाल होता है आप लोगों का, ठीक है, जिसको क्रोकोडाइल बोलते हो आप लोग, मगरमच्छ टाइप का, ठीक है, तो क्रोकोडाइल, प्रोजेक्ट क्रोकोडाइल इसके अंदर में आया था, project crocodile, project crocodile, crocodile, ठीक है, घड़ियाल, प्रोजेक्ट घड़ियाल या प्रोजेक्ट मगरमच्छ भी इसको आप लोग बोल सकते हो, ठीक है, 1975 के अंदर में। बाकी ये पूरी लिस्ट है, एक छोटी सी लिस्ट जो आप लोगों को फ्रेंड्स ऐप के ऊपर में जो मैं पीडीएफ अभी डालने वाला हूँ, ठीक है, सिर्फ थोड़ी देर के लिए डालूंगा ताकि जो लाइव बच्चे आए थे उन्हीं लोगों का फायदा हो, उन्हीं की रिवीजन हो जाए। तो आप लोग पूरा का पूरा सेशन अच्छे से लाइव देखेंगे, पूरा सेशन लाइव देखना है आप सभी लोगों ने। ओके now friends, असहयोग आंदोलन के दौरान बिहार में कृषकों का नेतृत्व किसने किया था? ये क्वेश्चन भाई बहुत ही गजब क्वेश्चन है, ठीक है। And thank you very much friends आप लोगों का 1500 प्लस लाइक्स भी करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का। देखिए अगर मैं बात करूं यहां पर मैं फ्रेंड्स आपका असहयोग आंदोलन के दौरान बिहार में कृषकों का नेतृत्व किसने किया था, तो पहली बात तो असहयोग आंदोलन हुआ कब था? 1920 में हुआ था आपका, ठीक है, 1920 के अंदर में। तो 1920 में जो बिहार के किसान थे उनके लिए आंदोलन चलाया था स्वामी विद्यानंद जी ने, स्वामी विद्यानंद जी ने, ठीक है। और वही अगर मैं बात करूं आप लोगों से चंपारण के अंदर में किसने आंदोलन चलाया था, चंपारण के अंदर में, चंपारण में, तो वो राजकुमार शुक्ल होगा 1917 के अंदर में आप लोगों का, ठीक है। तो असहयोग आंदोलन जो कि 1920 के अंदर में हुआ था उसमें स्वामी विद्यानंद, और चंपारण के अंदर में आप लोगों को याद रखना है फ्रेंड, चंपारण के अंदर में, ठीक है, राजकुमार शुक्ल। तो आंसर आप लोगों का असहयोग के लिए पूछा है तो स्वामी विद्यानंद होगा, राजकुमार शुक्ल नहीं लगाना है आप लोगों ने। तो केवल 52% लोगों ने सही आंसर लगाया था, 52% लोगों ने। आगे में भी आप लोग जो है ध्यान रखेंगे, असहयोग आंदोलन बोला है, non cooperation movement, non cooperation movement जो कि 1920 में हुआ था। तो ये एक क्वेश्चन और बन गया आपका कि नॉन कॉपरेशन मूवमेंट कब हुआ था, 1920 में हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में हम लोग आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर मैं हमारे आपको बताना है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के निम्नलिखित में से किस अधिवेशन में जॉर्ज यूल 1888 में अध्यक्ष बने थे। मैंने पिछले दिनों मतलब कल जो है आप लोगों की जो भी पेड वाले बच्चे हैं उन लोगों की पूरी रिवीजन ली थी। 5 तारीख को एक और टेस्ट रखी है, याद है ना? फिर से मैं याद दिलाता रहूंगा कि जैसे मैंने कल 25 तारीख को ली है, 5 तारीख को उसका लेवल नंबर 2 लूंगा मैं, एकदम बढ़िया वाला आपका। तो आप लोगों ने तैयार रहना है जितने भी बच्चे हैं पेड में। तो आप लोग जो है मैंने कल ये क्वेश्चन पूछा था, काफी सारे बच्चों ने गलत आंसर दिया, वो कंफ्यूज हो गए कि सर थोड़ा थोड़ा सा कि वो सेशन कहाँ था।
भाई प्रैक्टिस करने से याद होगा, जितना ज्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ज्यादा याद होगा। आपको पता होना चाहिए फ्रेंड्स कि जो पहला सेशन था हमारा इंडियन नेशनल कांग्रेस का वो 1885 में हुआ था, 1885 में। दूसरा 1886 के अंदर में, तीसरा हुआ था 1887 में, चौथा हुआ था 1888 में। तो ये चौथा वाला सेशन था, फोर्थ वाला था। और इसमें जॉर्ज यूल पहले अंग्रेज अध्यक्ष बने थे इलाहाबाद में, ये सेशन हुआ था इलाहाबाद में, ये आपको याद रखना है। पहले मुस्लिम अध्यक्ष बने थे मद्रास में, मद्रास में, मद्रास में बदरुद्दीन तैयब जी, बदरुद्दीन तैयब जी, ये आपको याद रखना था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष थे, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष थे WC Banerjee, Womesh Chandra Banerjee, ये भी आपको याद रखना है। एक लिस्ट दूं क्या आप लोगों को मस्त वाली, जो आप लोगों की जिंदगी में झिंगा लाला हू हू कर देंगी आप लोगों की। देखिए top 10 sessions of Indian National Congress, आपको याद रखना है कि पहले अध्यक्ष कौन थे, जो बाद में 1892 में भी बने थे, दोनों सेशन बॉम्बे में ही हुए थे। वोमेश चंद्र बनर्जी पहले अध्यक्ष थे 1885 के अंदर में बॉम्बे में। पहले मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे, ये सुपर टेट में आया था और काफी सारी और भी एग्जाम्स में आ चुका है, ठीक है। उसके बाद में फ्रेंड्स अगर मैं बात करूं आप लोगों से, 88 का इंपॉर्टेंट सेशन है इलाहाबाद वाला, जॉर्ज यूल पहले इंग्लिश प्रेसिडेंट, ठीक है। ये चाहिए आप लोगों को लिस्ट, तो आप लोगों को जो teaching pariksha ऐप है उसको डाउनलोड कर लेना फ्रेंड्स, लेक्चर के बाद आप लोगों को मिल जाएगा पूरा का पूरा वहां पर में, ठीक है। चलिए हिंदी में भी है पूरा का पूरा, तो don't worry, आपको हिंदी में भी सारी की सारी जानकारी मिल जाएंगी यहाँ पर में। ओके चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं। आप लोगों के आपको बताना है वर्ल्ड वेटलैंड्स डे कब मनाया जाता है। वर्ल्ड वेटलैंड्स डे 2200 लोग यहाँ पर में जुड़ चुके हैं, एक बार सभी लोग दबा के शेयर कर देंगे फ्रेंड्स, 4000 हमें यहाँ पर में कंप्लीट करना है, सभी के सभी लोग एक साथ लाइक एंड शेयर करते देंगे सभी लोग। अच्छा एक और चीज आपको बता दूं कि 1,96,000 का हमारा जो है परिवार हो चुका है। तो teaching pariksha चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा देना, क्योंकि आने वाली बहुत सारी जो मैराथन्स है वो आप लोगों को उसके अंदर में मिल जाएंगी, ठीक है, जब आप लोग जो है साथ में जुड़ जाओगे। तो teaching pariksha जो चैनल है इसको आप लोग सब्सक्राइब कर लेंगे सभी लोग और बेल आइकन जरूर दबा देंगे। Now friends यहाँ पर मैं विश्व आर्द्र भूमि दिवस हर साल जो है फ्रेंड्स 2 तारीख को मनाया जाता है, 2 फरवरी को, 2 फरवरी को विश्व आर्द्र भूमि दिवस, वेटलैंड्स। ये वेटलैंड्स का मतलब होता है ऐसी भूमि जो दलदली हो। अब आपको पता है दलदली भूमि के अंदर में अलग प्रकार के पेड़ उगेंगे, अलग प्रकार के दलदली प्रकार के पेड़ उगेंगे। यहाँ पर में जो जानवर रहेंगे वो भी अलग प्रकार के रहेंगे, है ना। अब जानवर जैसा तो दिख नहीं रहा है पता नहीं, बट एडजस्ट कर लेना आप लोग। यहाँ पर में अलग अलग प्रकार के भिन्न प्रकार के वनस्पतियां पाई जाएंगी। तो ये दलदली भूमि को बचाना बहुत जरूरी है, आर्द्र भूमि को। तो हमने हर साल 2 तारीख को रामसर कन्वेंशन जिस दिन साइन हुआ था आप लोगों का, उस दिन की याद में 2 फरवरी को वर्ल्ड आर्द्र भूमि दिवस या फिर विश्व आर्द्र भूमि दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ये याद रखना है आप लोगों ने, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। आप इसको सुपर डुपर इंपॉर्टेंट मार्क कर लो आप सभी लोग इसको तो, ठीक है। तो B is the correct answer. तो 2 फरवरी को है और वेटलैंड थीम क्या थी ये भी पूछा जा सकता है। वेटलैंड रिस्टोरेशन, वेटलैंड बहाली, भाई फिर से बहाल कर दो यार वेटलैंड को, गीला गीला कर दो, यहाँ पर मैं लाओ पानी लाओ, जमीन को गीला करो, ऐसा वाला नहीं। बेसिकली जो बड़े सैकड़ों एकड़ के एरिया के अंदर में वो फैला हुआ होता है उसको बचाओ। वो जो खत्म कर रहे हो ना आप लोग, पानी सूख जा रहा है या फिर आप लोगों की हरकतों के कारण जो हो रही है चीजें, उसको बचाना है। तो वेटलैंड बहाली, वेटलैंड रिस्टोरेशन इसकी थीम थी। वेटलैंड को वापस से वेटलैंड बनाओ भाई, गीला करो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सौर मंडल के बाहर सबसे चमकीला तारा कौन सा है? सौर मंडल के बाहर का सबसे चमकीला तारा कौन सा है, ये आप लोग बताओगे। सौर मंडल के बाहर का सबसे चमकीला तारा कौन सा है आप लोगों का? बहुत बढ़िया फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं सौर मंडल के बाहर का सबसे चमकीला तारे की अगर हम लोग बात करेंगे यहाँ पर मैं, तो आपको बता दूं फ्रेंड्स कि सबसे ज्यादा चमकता कौन है, ठीक है। वैसे बात करूं मैं अगर हमारे सोलर सिस्टम में तो हमारा सन है, ठीक है, और यहाँ पर मैं हमारी पृथ्वी, यहाँ पर मैं हमारी अर्थ, ठीक है, हमारी अर्थ। तो हमारे सोलर सिस्टम में तो सन सबसे चमकीला तारा है, लेकिन अगर हमारे सन के बाहर, हमारे सोलर सिस्टम के बाहर कोई अगर सबसे चमकीला तारा हमें दिखाई देता है आसमान में, हमारे आसमान में सोलर सिस्टम के बाहर, तो आंसर क्या होगा? ठीक है, पोल में देखते हैं कितने लोग आंसर लगाते हैं। क्या बात है, 66% लोग सीरियस है, 67% लोग सीरियस है अपनी पढ़ाई के मामले में। तो जो सीरियस होगा वही चमकेगा। तो सीरियस जो है ये सबसे चमकीला तारा है, ये आप लोगों ने याद रखना है फ्रेंड्स। ये दक्षिणी गोलार्ध से दिखाई देता है, इसको डॉग स्टार भी बोलते हो आप लोग, डॉग स्टार, डॉग स्टार के नाम से भी इसको जाना जाता है। ओके, डॉग स्टार के नाम से। अब काफी सारे लोग जो है फ्रेंड्स ब्राइटेस्ट स्टार और क्लोजेस्ट स्टार में कंफ्यूज हो गए होंगे, उनका भी मैं डाउट समझ सकता हूँ, वो भी मैं क्लियर कर दूंगा 24% लोगों का। ध्यान से देखिए आप लोग, ये सबसे चमकीला तारा अगर बोला जाए तो सीरियस है सबसे चमकीला तारा, लेकिन ठीक है, प्रिया शर्मा बोल रही है रिकॉर्डेड क्लास है, तो प्रिया शर्मा को जो है ना मैं यहाँ से बिल्कुल एकदम रिकॉर्डेड क्लास के बाहर भगा देता हूँ उनको मैं एकदम मस्त पे कि प्रिया कोई इशू नहीं है, ठीक है आपका, आप जो है ना कल रात वाला मतलब अभी ठीक हुआ नहीं है रात का, ठीक है, इसलिए बोलता हूँ कि रोज़ मतलब 11 के बाद मत किया करो यार ये हरकत, मतलब 10 से पहले ले लोगे ना तो कैसा होगा कि सुबह 10 बजे तक वो ठीक हो जाएगा, लेकिन अगर मान लो आपने 12-1 बजे तक पार्टी की है तो वो सुबह सुबह उतरने में फिर मतलब थोड़ा सा समय लगता है उसको, ठीक है, सुबह सुबह उतरने में समय लगता है, तो कोई इशू नहीं है, आप जो है आराम से रिलैक्स करो, थोड़ी देर के अंदर में उतर जाएगा वो। 2 घंटे चलने वाली क्लास आ जाना वापस से, ठीक है। वैसे मैंने ब्लॉक कर दिया तो अब दिखेगा तो है नहीं आपका कमेंट, तो लेकिन फिर भी आप देख लेना उसको, ठीक है। नेक्स्ट जो पॉइंट है फ्रेंड्स आप लोगों का, उसके तरफ में हम लोग यहाँ पर में आगे बढ़ते हैं आप लोगों के, ठीक है। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि यहाँ पर में भाई आपका सब, अगर मान लो कि सबसे चमकीला तारा जो है आपका सीरियस है, तो सबसे क्लोजेस्ट तारा कौन सा है जो प्रॉक्सिमा सेंटोरी जिन लोगों ने लगाया था यहाँ पर मैं, तो आपको बता दूं फ्रेंड्स कि प्रॉक्सिमा सेंटोरी जो है ये आपका सूर्य के बाद में सबसे पास का तारा है। पास का तारा होना सबसे ज्यादा चमकदार होना ऐसा जरूरी नहीं है। मान लीजिए कि ये आपका पति खड़ा है, ठीक है, आप पत्नी हो यहाँ पर मैं, ये मेरी पत्नी है, नहीं ये मेरी पत्नी है, ये तो चरण दास है, चमेली बाई, चमेली बाई, ठीक है। अब ये चमेली बाई है, मैं खड़ा हूँ यहाँ पर मैं, अब ऐसा नहीं हो सकता ना कि उसको मैं सबसे अच्छा लगूँ, हो सकता है उसको वहां पर मैं सलमान खान खड़ा है वो उसको अच्छा ज्यादा लगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स सबसे चमकदार तारा सबसे पास में होगा ऐसा जरूरी नहीं है आपका, ठीक है। सीरियस हमसे बहुत दूर है बट इतना बड़ा है और उसकी हीट ज़्यादा है, उसके अंदर में जो एक्टिविटी हो रही है जिस वजह से वो हमें ज़्यादा चमकदार दिखाई देता है। जबकि सबसे पास हमारा तारा जो है सूरज के बाद में वो है हमारा प्रॉक्सिमा सेंचुरी। तो प्रॉक्सिमा सेंटोरी जो है वो 4.2 लाइट ईयर्स दूर है हमसे, 4.2 लाइट ईयर्स दूर, मतलब ये हमारी पृथ्वी है। यहाँ से अगर मैं जाऊंगा प्रकाश की गति पे बैठकर एकदम मस्त पैकी, ठीक है, तो प्रॉक्सिमा सेंटोरी तक पहुंचने में मेरे को 4.2 ईयर्स लग जाएंगे अगर लाइट की स्पीड से भी जाऊंगा तो। और आपको पता है अगर आज की करंट टेक्नोलॉजी से मैं वहां पर मैं गया, जो हमारे पास आज की स्पीड है सबसे हाईएस्ट, तो मुझे वहां पहुंचने में 66,000 साल लग जाएंगे, 66,000 साल लग जाएंगे वहां तक पहुंचने में अगर मैं आज की टेक्नोलॉजी के हिसाब से गया तो। तो किसी को जाना है क्या तो बता दो, अरेंजमेंट करा देते वहां पर मैं जाने का आपका, ठीक है। सबसे पास वाला जो तारा है आपका सूरज के अलावा, वहां तक भी जाने में आपको 66,000 साल लग जाएंगे आज की टेक्नोलॉजी के हिसाब से। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने फिजी में विश्व हिंदी सम्मेलन का किस संस्करण का आयोजन किया था? विश्व हिंदी सम्मेलन, विश्व हिंदी सम्मेलन से रिलेटेड जो है फ्रेंड्स कुछ आप लोगों के फैक्चुअल पॉइंट्स भी है जो आप लोगों ने याद रखने हैं। विश्व हिंदी सम्मेलन से रिलेटेड आप लोगों को अगर पता हो तो आपको बताया था मैंने कि विश्व हिंदी सम्मेलन का पहला संस्करण कब और कहाँ हुआ था, ठीक है, बताओ जल्दी जल्दी से, विश्व हिंदी सम्मेलन का पहला संस्करण कब और कहां पर में हुआ था? वेरी गुड, बहुत बढ़िया फ्रेंड्स आप लोगों का, ठीक है। 10 जनवरी को हुआ था आप लोगों का 1775 में, 10 जनवरी को, 10 जनवरी, ठीक है, 10 जनवरी 1975 में। अब चलो इतना तो बता दो कम से कम कहाँ हुआ था ये, कहाँ हुआ था ये तो बता दो। ये general knowledge का क्वेश्चन है, gk का आपका। मैं आपको एक एक क्वेश्चन में एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन देता जा रहा हूँ ताकि आप लोगों की एग्जाम में आप लोग अच्छे से करके आ सके, ठीक है। तो अभी तो 12वें नंबर का था, लेकिन फ्रेंड्स 1975 में पहला हुआ था और ये हुआ था नागपुर के अंदर में। बहुत इंपॉर्टेंट है नागपुर में, ये याद रखना है आप लोगों ने, नागपुर में हुआ था। इंदिरा गांधी उस समय में प्रधानमंत्री थी। इसी वजह से जो है अंतर्राष्ट्रीय हिंदी दिवस 10 जनवरी को मनाया जाता है। एक और क्वेश्चन क्रिएट हो गया आपका, अंतर्राष्ट्रीय हिंदी दिवस, इंटरनेशनल हिंदी डे कब मनाया जाता है? इंटरनेशनल हिंदी डे, ठीक है, तो 10 जनवरी को मनाया जाता है। ये भी लिख दो कमेंट बॉक्स में सभी लोग, इंटरनेशनल हिंदी डे मनाया जाता है 10 जनवरी को। लिख दिया आप सभी लोगों ने? चलिए बहुत बढ़िया, ऐसे ही सभी लोग जो है यहाँ पर मैं करते रहेंगे फ्रेंड्स आगे में।
2700 लोगों के करीब यहाँ पर मैं जुड़ चुके हैं। जल्दी से आप लोग शेयर कर देंगे फ्रेंड, 4000 क्रॉस करना है हम लोगों ने। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पर मैं आप लोगों का। तो 12वें नंबर का जो वर्ल्ड हिंदी कॉन्फ्रेंस था आपका फिजी में आयोजित हुआ था। फिजी, फिजी कहाँ पर में है? फिजी कहाँ पर में आप लोगों का बता सकता है कोई? फिजी, फिजी, फिजी कौन से इलाके में पड़ेगा आप लोगों का? एक आंसर दिख रहा है, मैं उसको मोस्ट प्रोबेबली उसको थोड़ा सा एनिमेशन का इशू I think, शायद मैं एनिमेशन उसको लगा देता हूँ, तब तक आप लोग आंसर करते रहेंगे कि फिजी आप लोगों को कहाँ पर में मिलने वाला है। फिजी, तो फिजी जो है फ्रेंड्स आपको याद रखना है प्रशांत महासागर में, पैसिफिक ओशियन के अंदर में आइलैंड कंट्री है फिजी, प्रशांत महासागर में। यह भी क्वेश्चन बनता है कि फिजी कहाँ पर में है, जहां पर में हाल ही में 12वां संस्करण आयोजित हुआ आपका, ठीक है, विश्व हिंदी संस्करण हिंदी जो है कॉन्फ्रेंस का, तो वो आप लोगों का है कहाँ पर में, याद रखना है आप लोगों ने फ्रेंड्स, वो प्रशांत महासागर के अंदर में है। देखो अगर आप लोग चाहते हो ना कि मैं ऐसी एक्सप्लेनेशन के साथ में आपको पढ़ाऊं, एक्सप्लेनेशन दूं, कुछ बच्चे होते हैं जो सर नहीं बस क्वेश्चन क्वेश्चन कराओ, एक्सप्लेनेशन बहुत जरूरी होता है। जैसे ये फिजी वाला क्वेश्चन आएगा, बच्चे पढ़ के जाएंगे कहा हुआ फिजी में हुआ, अरे पूछ लिया फिजी कहाँ है तो फिर क्या करोगे, वही तो डिफरेंस क्रिएट होगा आप लोगों का, वही तो डिफरेंस क्रिएट होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। भारतीय पुरुष हॉकी टीम के नए कोच के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ठीक है, भारतीय हॉकी टीम के कप्तान के रूप में किसको नियुक्त किया गया है ये आप लोगों को बताना है। इसका आंसर कीजिए सभी लोग। बहुत बढ़िया। तो देखिए फ्रेंड्स, भारतीय पुरुष हॉकी टीम की, अभी ये आप लोगों की करंट अफेयर की न्यूज है, तो भारतीय पुरुष हॉकी टीम, तो मैंने आपको बताया था कि फुल टन है ये। हाँ बस वो मैडम कहाँ गई, कौन थी मैडम, वो नाम भूल गया यार मैं, किसी को नाम याद आ रहा है क्या मैडम? आप रिलेट कर पाओगे, ठीक है। बस इधर चला, इधर चलो, कहाँ गया बॉल, अच्छा उधर गया, मारो इधर, फिर उसको उधर जाके मारेंगे, मतलब बेचारे बॉल की पिटाई कर रहा है, शादी हुई नहीं है, ठीक है, पत्नी को मार नहीं सकता, ठीक है, डोमेस्टिक वायलेंस का केस लगा देंगी तो बॉल को मार रहा है, वो फुल टन है ये, ठीक है। क्रेज जो है ना ये अपना हमारा फुल टन है, और आया भी कहाँ से, वो साउथ अफ्रीका से आया है, साउथ अफ्रीका का है ये भी याद रखना है आप लोगों ने। तो फुल टन पुरुष हॉकी टीम का फुल टन है ये याद रखेंगे आप लोग, ये आपको याद करवाया था मैंने, ठीक है। और इसी वजह से मैं देख भी पा रहा हूँ कि 78% लोगों ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। ऐसे ही आप लोग आंसर करते रहेंगे यहाँ पर में। तो क्रेज फुलटन साउथ अफ्रीका का पूर्व खिलाड़ी है, पुरुष हॉकी टीम का नया कोच बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में हम लोग आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर में ये है फुलटन भाई साहब, ठीक है। अरे टेंशन नहीं ले भाई यार, सिर्फ याद करने के लिए बताया उनको, मतलब ऐसा कुछ टेंशन की वाली बात नहीं है। क्या देख रहे हैं ऐसे, बोल दो यार उसको, बस ऐसे याद करके भूल जाएंगे करके, हम लोग एग्जाम के बाद में भूल जाएंगे करके।
Who was chosen as the president of Indian National Congress after resignation of Subhash Chandra Bose in Tripuri session? ये आपका यूपी पीईटी के अंदर में भी आया था, अगर किसी को याद हो तो यूपी पीईटी की एग्जाम में भी आया था, और हो सकता है कि आपके किसी भी एग्जाम के अंदर में पूछ लिया जाए ये क्वेश्चन। 2800 लोग हो चुके हैं फ्रेंड्स, 1900 लाइक्स हो चुके हैं, तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों का। 1,96,744, ठीक है, सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं। जल्दी से सभी जगह पे शेयर कर दीजिए फ्रेंड्स, और जहां जहां भी आप शेयर कर सकते हो वहां पर मैं शेयर करके बच्चों से जल्दी जल्दी से सब्सक्राइब करा लीजिए। आज हमें सेशन में ही 1,97,000 जो है वो सब्सक्राइबर कंप्लीट करने हैं, बाकी सिर्फ 3,000 बच जाए, और जल्दी से हम लोग उसको 2 लाख का परिवार करके, अगर 2 लाख हो जाते हैं सैटरडे तक, तो हम लोग संडे के दिन एक बड़ा वाला सेशन लेंगे, पूरा बड़ा वाला, मैथ्स, रीजनिंग, साइंस, जीएस पूरा मिलाकर एक बड़ा सेशन लेंगे हम लोग। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में किसको चुना गया था? राजेंद्र प्रसाद को चुना गया था। हुआ क्या था, मैं आपको स्टोरी बता देता हूँ थोड़ी सी, ठीक है। 1939 का सेशन हो रहा था, 1939 का त्रिपुरी में, मध्य प्रदेश में एक जगह है जबलपुर के पास में त्रिपुरी, त्रिपुरा नहीं है त्रिपुरी। सुभाष चंद्र बोस और पत्ताभी सीतारमैया, ठीक है, ये चुनाव में खड़े थे। गांधी जी चाहते थे कि ये बने, गांधी जी का समर्थन इनको हासिल था, बट जीत कौन गए? सुभाष चंद्र बोस जीत गए। अब सब लोग सुभाष चंद्र बोस को क्रिटिसाइज करने लगे कि ऐसा क्यों, वैसा क्यों, वैसा क्यों। आपको पता ही है कि लोग कुछ तो कहेंगे, लोगों का काम है कहना बस। तो सुभाष चंद्र बोस को आया गुस्सा, उन्होंने बोला इसको लो अपना अध्यक्ष पद का चुनाव और इसकी पिपुड़ी बनाओ और अपने पास ही रखो, ठीक है। अब सीतारमैया को तो हम बना नहीं सकते थे अध्यक्ष, क्योंकि वो तो हारे हुए कैंडिडेट थे। तो राजेंद्र प्रसाद, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो है उनको अध्यक्ष बनाया गया, राजेंद्र प्रसाद को। तो राजेंद्र प्रसाद अध्यक्ष बने थे 1939 में त्रिपुरी सेशन में, इनके इस्तीफा देने के बाद में, ये पीटी में भी आया था क्वेश्चन, ठीक है, ये याद रखना है आप लोगों ने। मध्य प्रदेश में है त्रिपुरी, त्रिपुरा नहीं है, त्रिपुरी है। तो आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं। आप लोगों के ब्लैंक के कारण सूर्य में लगातार ऊर्जा उत्पन्न होती है, तो कौन सा वाला चीज है जिसके कारण ऊर्जा उत्पन्न होती है? वेरी गुड, किसी ने यहाँ पर मैं फॉरवर्ड ब्लॉक का नाम दिया था, नाम लिया है। तो 1939 के बाद में वो क्या कर सकते थे कि भाई यार मेरी तो कोई सुनता ही नहीं, मेरे साथ में ऐसे ही किया गांधी जी, आपने अच्छा नहीं किया मेरे साथ में, मैं तो चला यार, हम तो भय परदेश, हम परदेसी हो गए, हम तो चले, छूटा अपना देश, मैं नहीं कर रहा, मैं नहीं खेल रहा, मैं नहीं कर रहा आज़ादी उजादी में, मैं तो चला अपना, ठीक है। उन्होंने ऐसा नहीं किया, उन्होंने अपनी जिंदगी में वो आगे बढ़े, फॉरवर्ड ब्लॉक उन्होंने स्टार्ट किया। देखो इस्तीफा देने के बाद में वो आगे बढ़े, फॉरवर्ड, ठीक है, फॉरवर्ड आगे बढ़ना चाहिए, फॉरवर्ड ब्लॉक, ठीक है, फॉरवर्ड ब्लॉक उन्होंने स्टार्ट किया था पार्टी। तो उनकी पार्टी का नाम क्या था? फॉरवर्ड ब्लॉक, ये भी याद रख सकते हो आप लोग। ब्लैंक के कारण सूर्य में लगातार ऊर्जा उत्पन्न होती है। जो भी पेड वाले बच्चे उन लोगों की तो बहुत अच्छे से रिवीजन हो जा रही होंगी पूरी की पूरी अच्छे से आप लोगों की, है ना।
तो देखिए फ्रेंड्स, ब्लैंक के कारण सूर्य में लगातार ऊर्जा उत्पन्न हो रही है। Nuclear fusion, nuclear fission, radioactivity, artificial radioactivity, none of these. तो सूरज के अंदर में क्या हो रहा है? सूरज है, अब सूरज को इमेजिन करो आप लोग, आपके दिमाग में सूरज की अंदर क्या आनी चाहिए, सूरज में क्या हो रहा होगा अभी अभी एट प्रेजेंट जब आप पढ़ रहे हो उस समय सूरज में क्या हो रहा है, सोचो सोचो, इमेजिन करो। देखो सूरज के अंदर में हाइड्रोजन है, एक हाइड्रोजन है, ये दोनों हाइड्रोजन आके मिल जा रहे हैं, फ्यूज धड़ाम, और ये बन गया आप लोगों का हीलियम, ठीक है, ये बन गया हीलियम, ठीक है, ये हीलियम बन गया आप लोगों का हीलियम। हीलियम में दो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ओके, आप लोगों के। तो इस तरीके से क्या हुआ फ्रेंड्स, आप लोगों का ट्राइटियम और ड्यूटेरियम, मतलब दोनों हाइड्रोजन ही है, ये दोनों हाइड्रोजन फ्यूज हो जाते हैं और यहाँ पर में आपका हीलियम बन जाता है, ठीक है, हीलियम बन जाता है आप लोगों का, ये हीलियम बन गया आपका हीलियम। और इससे जो है बहुत सारी एनर्जी निकलती है, बहुत सारी ऊर्जा निकलती है, बहुत सारी ऊर्जा निकलती है, और इसी ऊर्जा के कारण हमारा सूरज जो है वो चमक रहा है, इसी ऊर्जा के कारण। तो हमारे सूरज में फ्यूजन हो रहा है, फ्यूजन मतलब हाइड्रोजन के आइटम एक दूसरे में घुस जा रहे, घुस जाए, मतलब हम दो जिसमें एक जान बन गए हैं, दो हाइड्रोजन मिलके, ठीक है। तो नाभिकीय इसको संलयन बोला जा सकता है। अगर मान लो दो टूट के अलग अलग दो छोटे एलिमेंट्स बन रहे हैं तो उसको विखंडन कहा जाता है। हमारे पावर प्लांट में हम लोग नाभिकीय विखंडन करते हैं, हमारे पास में इतनी एनर्जी नहीं है, इतनी ताकत नहीं है कि फ्यूज कर सके, हम विखंडन करते हैं, उससे भी एनर्जी निकलती है, फ्यूजन से लेकिन ज़्यादा निकलती है, ठीक है। चलिए, योशंग त्यौहार किस राज्य में मनाया जाता है? योशंग त्यौहार उस राज्य में मनाया जाता है जिस राज्य के अंदर में फ्रेंड्स काफ़ी ज़्यादा अभी डिस्टर्बेंस चल रहा है, तो इसका आंसर कीजिए आप लोग। योशंग। फिशन क्या होता है? फिशन का मतलब होता है तोड़ना। एक एलिमेंट है, मान लो यूरेनियम 235, उसके ऊपर में आपने ऐसा ऐसा मारा न्यूट्रॉन टपाक करके, ठीक है, वो टूट गया, दो इसमें टूट गया और बीच में बहुत सारी एनर्जी रिलीज हुई, बहुत सारी हीट एनर्जी निकली, उसको फिशन बोला जाता है, फिशन बोला जाता है, विखंडन। तो आपको याद रखना है फ्रेंड्स कि मणिपुर के अंदर में, ठीक है, योशंग त्यौहार मनाया गया था मार्च के अंदर में, काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। मणिपुर अभी बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है और जो भी घटनाएं मणिपुर के अंदर में होती है उसकी जो है वो जितने कड़े शब्दों में निंदा की जाए उतना कम है। ये हमारे समाज को दर्शाता है कि हम लोगों की मानसिकता क्या है, और वो तो साफ साफ कभी कभी जो है वो दिखती भी है कि लोग कितने जो है असहिष्णु होते जा रहे हैं, कितना ज़्यादा, मतलब बोलने के लिए तो वो सही है, लेकिन मान लीजिए कि उनकी जब वो करने की बारी आती है तो किस तरीके से हरकत करते हैं वो लोग, कितना घिरी हुई हरकत की जा सकती है, ठीक है, कम्युनिटी के नाम पर या इसके नाम पर, ठीक है, ओके। तो ये याद रखना है आप लोगों ने फ्रेंड्स। और मैं आपको बता दूं जो दो कम्युनिटी है जिनके बीच में ये लड़ाई हो रही है आप लोगों की, उनमें से एक है मीटी कम्युनिटी, तो ये मीटी कम्युनिटी ने इसको मनाया है, और दूसरी जो है ये आपकी कुकी कम्युनिटी है, कुकी कम्युनिटी। तो मीटी और कुकी इनके बीच में झगड़ा चल रहा है, ये याद रखना है आप लोगों ने, मीटी और कुकी के, ठीक है।
मीती और कुकी। तो मीती कम्युनिटी जो है इसने ये योशांग त्योहार मनाया है मार्च के अंदर में मणिपुर में। तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है आप लोगों का। आपकी जॉब लगना नहीं लगना फ्रेंड्स ये आज के सेशन पे डिपेंड कर सकता है। अगर पूरा सेशन ध्यान से अच्छे से देख लिया आप लोगों ने तो आप लोगों का हो सकता है कि बहुत अच्छे तरीके से जो है आप लोग एग्जाम के अंदर में अपना जो है वो प्रदर्शन करके आओ आप लोग, ठीक है। चलिए, तो मीटी कम्युनिटी ने मनाया, ये भी पूछा जा सकता है। अब कुछ लोग रहेंगे जो योशांग फेस्टिवल मणिपुर में मनाया जाता है, आगे बढ़ गए, अरे भाई वो पूछेगा मीटी कम्युनिटी किसने मनाया कम्युनिटी में, ठीक है। तो मीटी कम्युनिटी ने मनाया, ये याद रखना है आप लोगों ने। अच्छा, एक क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और 3000 लोग आप लोग क्रॉस भी हो गए, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और 3000 दोनों की शुभकामनाएं आप लोगों को। 3000 बच्चे यहाँ पर में जुड़ चुके हैं। जल्दी जल्दी से सभी लोग जितने भी लोग देख रहे हैं सब्सक्राइब भी करते रहेंगे फ्रेंड चैनल को, ठीक है। teaching pariksha चैनल जो है इसको सब्सक्राइब करते रहेंगे सभी लोग, ठीक है। केवल 200 बच्चे कम रह गए 197,000 सब्सक्राइबर होने में। तो स्वास्थ्य का अधिकार विधेयक पारित करने वाला देश का पहला राज्य बन गया था। तो स्वास्थ्य का अधिकार कि भाई आपको मान लीजिए, ठीक है, ठीक है, मैं तो रास्ते से जा रहा था, भेलपूरी खा रहा था और अचानक से आके बाइक वाले ने मेरे को ठोकर मार दी ठपाक करके, मैं ऐसा गिर गया। अरे मैं बोलूंगा मेरे बच्चों का लेक्चर है, डिले होगा, लेट होगा, वो लोग वहां पर मैं फिर वो पोल पोल खेलते रहते वो लोग, जाना है मुझे, कोई हॉस्पिटल लेके जाओ जल्दी से, कोई आ नहीं रहा। वो बोलते कि नहीं यार पुलिस केस हो जाएगा। हॉस्पिटल लेकर गए तो पुलिस वाले बोलते पहले FIR लिखाओ। अब ये कोई बात हुई? उतने देर के अंदर में मैं जा रहा हूँ ऊपर में, मैं बोला चलो यार संभाल लेना, मेरे बच्चों का ध्यान रखना, ठीक है, उतने देर में तो मैं निकल लूंगा, इतना करेंगे प्रोसेस। तो स्वास्थ्य का अधिकार के अंदर में राजस्थान ने क्या किया है, एक कानून ही बना दिया उन्होंने, पारित कर दिया इस विधेयक को, जिसके तहत राजस्थान के अंदर में कोई भी प्राइवेट हॉस्पिटल बिल जमा करने के लिए नहीं बोलेगा पहले, ना ही पुलिस केस के लिए बोलेगा, ना ही उस व्यक्ति के ऊपर में कोई परेशान किया जाएगा उसका, ना ही उसके ऊपर FIR होगी जो उसको लेकर आएगा, ठीक है, वो उसको लेकर आएगा हॉस्पिटल के अंदर में। जो भी नियरेस्ट प्राइवेट हॉस्पिटल भी है या पब्लिक हॉस्पिटल है, जो नियरेस्ट हॉस्पिटल है वहां पर में लेकर जाया जाए। तो राजस्थान देश का पहला राज्य बन गया है। ऐसी ही एक स्कीम दिल्ली में भी थी, फरिश्ते स्कीम, ठीक है, लेकिन वो कानून नहीं था, वो एक केवल स्कीम थी। यहाँ पर मैं कानून बना दिया है, पहला राज्य बन गया आप लोगों का, डायरेक्ट डायरेक्ट, ठीक है, ओके। अरे मेरे को कुछ नहीं हो रहा अभी, don't worry, tension ना लो यार, अभी हूँ मैं, अभी मतलब 200-300 साल तो हूँ अभी, ठीक है। तो ये याद रहेगा आप सभी लोगों को, राजस्थान बन गया है आप लोगों का पहला राज्य जिसने स्वास्थ्य का अधिकार, ठीक है, राइट टू हेल्थ विधेयक पारित किया। सभी लोग लिख दो यहाँ पर मैं। चलिए 2100 से ज्यादा हो चुके हैं, लाइक फ्रेंड्स 3100 के करीब लोग जुड़ चुके हैं, 900 लोगों की जरूरत है हमें जल्दी से। अब इस क्वेश्चन का आंसर जिसने लगा डाला उसकी लाइफ झींगा लाला। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप लोगों का, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। 3 आईडी से सब्सक्राइब कर दिया सर, चलो thank you Pragya army girl, so sweet of you.
नहीं, कुछ बच्चे ऐसे हैं यार जो लिटरली मतलब बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते हैं, मतलब उन्हीं लोगों को देखकर ऐसा लगता है ना कि जो अपना मतलब अपना 100% से भी ज़्यादा मतलब एफर्ट्स दे रहे हैं एकदम, तो उन लोगों के लिए तो मतलब लगता है यार कि नहीं और मेहनत करनी चाहिए करके। चलिए तो देखिए फ्रेंड्स, अगर मैं आप लोगों से बात करूँ इस क्वेश्चन की, ये बढ़िया क्वेश्चन है, थोड़ा हाई लेवल क्वेश्चन लेकिन बढ़िया क्वेश्चन है आप लोगों का, आप लोगों को बहुत मदद करेगा ये क्वेश्चन। देखिए लखनऊ सेशन जो हुआ था 1936 का, उसकी अध्यक्षता किसने की थी? कांग्रेस वाला सेशन मैंने पढ़ाया है आप लोगों को, इंडियन नेशनल कांग्रेस पूरा, है ना। तो लखनऊ सेशन जो यूपी में हुआ था 1936 वाला, 1916 में भी हुआ था लेकिन 1936 वाले की बात कर रहे हैं। तो पंडित जवाहरलाल नेहरू अध्यक्ष थे, बिल्कुल सही बात है जी। फैजपुर सेशन जो कि दिसंबर 1936 में हुआ था, दिसंबर 1936 में, ठीक है, 1936 में, तो पहले ही गलत हो गया ये। उसके अध्यक्ष भी सुभाष चंद्र बोस ही थे, उसके अध्यक्ष भी जवाहरलाल नेहरू ही थे, जवाहरलाल नेहरू, ये याद रखना है आप लोगों ने, ठीक है। तो ये तो गलत हो गया, 2 पॉइंट्स थे वहां पर भी जिसकी वजह से गलत हो गया ये। दूसरा वाला जहां जहां 2 दिया उसको काटो काटो काटो। अब देखो गलत होने के कितने कम चांसेस हो गए आपके, 3 ऑप्शन एलिमिनेट कर डाले आप लोगों ने, ठीक है, 3 ऑप्शंस आपने एलिमिनेट कर डाले। हरिपुरा नाम की एक जगह है गुजरात में, ठीक है, हरिपुरा और त्रिपुरी, ये दो जो सेशन है आप लोगों के 1938 और 1939, इन दोनों में सुभाष चंद्र बोस अध्यक्ष बने थे, त्रिपुरी में भी और हरिपुरा में भी सुभाष चंद्र बोस। इनमें से कौन से वाले में उन्होंने इस्तीफा दिया था ये बताइए आप लोग। दोनों में, हरिपुरा में और त्रिपुरी दोनों में सुभाष चंद्र बोस अध्यक्ष बने थे, इसमें से इस्तीफा किसमें दिया था उन्होंने ये बता दो, देखते कितने लोग आंसर कर पाते हैं। इस्तीफा उन्होंने कितने में, कौन से वाले में दिया था ये बताना है आप सभी लोगों ने, ठीक है। अभी पता चल जाएगा कितने लोग यहाँ पर में जो है ध्यान से देखे हैं। अभी थोड़ी देर पहले बताया कि त्रिपुरी सेशन में जब सुभाष चंद्र बोस ने इस्तीफा दे दिया था तो उनके जगह पे राजेंद्र प्रसाद अध्यक्ष बने थे, यूपी पीईटी में क्वेश्चन आया था। तो त्रिपुरी सेशन में 1939 के अंदर में सुभाष चंद्र बोस ने इस्तीफा दे दिया था, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपका पहला वाला सही है, दूसरा गलत है, तीसरा गलत है, चौथा सही है, तो 1 and 4 is the answer, ठीक है। दो ही ऑप्शन थे आपके पास में, ऑप्शन दो ही थे, दो ही ऑप्शन में से चुनना था आप लोगों को। ओके चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में हम लोग आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स हमारे यहाँ पर में, ठीक है। इंडियन नेशनल कांग्रेस के सूरत अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? सूरत, आपको पता होना चाहिए फ्रेंड्स, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वाला अधिवेशन है आपका, इसको सुपर डुपर इंपॉर्टेंट मार्क करो। इसमें क्या हुआ था, हमारी इंडियन नेशनल कांग्रेस दो भाग में टूट गई थी, बंटवारा, इसको सूरत का बंटवारा भी बोला जाता है। नरम दल, नरम और गरम, नरम दल और गरम दल, ठीक है, मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट, ठीक है, नरमपंथी और उग्रवादी। नरम दल चाहते थे कि प्यार से काम करवाया जाए अंग्रेजों से, गरम दल चाहते थे कि भाई हो हल्ला करके जो है हड़ताल करके बहिष्कार करके इससे करवाया जाए। तो 1907 में हुआ था ये सेशन, ये भी इंपॉर्टेंट है। 1907 में, ठीक है, हुआ क्या था मैं आपको बताता हूँ पूरी राज की बात, किसी को बताना मत, लेकिन ठीक है बहुत राज की बात है एकदम। क्या है, मैं नहीं चाहता यार लाला लाजपत राय की बेइज्जती हो करके, हुआ क्या, मॉडरेट लोग ने अपना तरफ से जो है नेता खड़ा किया इलेक्शन में रास बिहारी घोष को, एक्सट्रीमिस्ट लोगों ने खड़ा किया लाला लाजपत राय को। दोनों इलेक्शन में खड़े हुए। एक्सट्रीमिस्ट लोगों को लग रहा था यार हम जीत जाएंगे करके, पर वो कहते हैं ना कि वक्त में जज्बात पलट गए, हालात पलट गए, सब कुछ पलट गया और मॉडरेट लोगों के रास बिहारी घोष चुनाव जीत गए, लाला लाजपत राय चुनाव हार गए। तो अध्यक्ष कौन बने थे? रास बिहारी घोष, और एक्सट्रीमिस्ट लोग हार गए। तो एक्सट्रीमिस्ट लोगों को आया गुस्सा, पहले तो थोड़ी देर तक मुंह फुला के बैठे होंगे ऐसे ही, फिर आया गुस्सा, ये क्या बात, हमारा वाला अध्यक्ष भी नहीं बनने दोगे तुम लोग, तुम्हारी संख्या ज़्यादा है, मान लिया मैंने कि एक्स्ट्रा मॉडरेट लोग ज़्यादा है तो हमारा यार कभी अध्यक्ष भी तो बनने दे दो थोड़ा बहुत। तो इन लोगों ने क्या किया, बोला कि कांग्रेस को रखो अपने पास, एक्सट्रीमिस्ट लोग कांग्रेस से बाहर हो गए, ठीक है, जो भी उग्रवादी लोग थे वो बाहर हो गए। तो रास बिहारी घोष अध्यक्ष बने थे, ये याद रखना है आपने, रास बिहारी घोष 1907 के सेशन में। चुनाव हारा कौन था, अगर ये क्वेश्चन आ जाए आप लोगों से, ठीक है, तो रास बिहारी घोष जीते थे, लाला लाजपत राय चुनाव हारे थे। और इसी वजह से जो है फ्रेंड्स इनकी बुक का नाम भी आपको पता है ना, अनहैप्पी है, अनहैप्पी इंडिया, इनकी बुक का नाम किसी ने यहाँ लिखा भी अनहैप्पी इंडिया, याद करवाया था मैंने आप लोगों को। इनकी मौत हुई थी लाठी चार्ज के अंदर में, साइमन कमीशन का विरोध करते करते, है ना। चलिए क्या बात है, क्या पढ़ रहे हो यार आज आप लोग, मजा आ गई एकदम, इतना बढ़िया तरीके से आंसर कर रहे हैं ना आप लोग, तो ऐसे ही मजा आती है। तो जल्दी जल्दी से फ्रेंड्स आप लोग लाइक एंड शेयर भी करते रहेंगे और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देंगे सभी लोग। जो भी यहाँ पर मैं 3300 लोग देख रहे हैं, सभी लोग एक साथ शेयर मार देंगे तो हमारा 4000 का आंकड़ा आराम से पार हो जाएगा। 1905 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बनारस अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? बनारस अधिवेशन के, तो बनारस, तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का बनारस अधिवेशन जो हुआ था 1905 में, ये इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि फ्रेंड्स इसी साल बंगाल का विभाजन हुआ था, बंगाल का विभाजन है ना, तो बंगाल के विभाजन वाला जो साल है वो तो इंपॉर्टेंट है ही, क्योंकि उस समय कौन अध्यक्ष था बिहार इंडियन नेशनल कांग्रेस का, जिसने जो है बंगाल विभाजन की भर्त्सना की थी, तो गोपाल कृष्ण गोखले, ठीक है, ये याद रखना, जी के गोखले, गोपाल कृष्ण गोखले, इन्हीं को गांधी जी का पॉलिटिकल गुरु भी माना जाता है, गोपाल कृष्ण गोखले को। नरमपंथी थी ये भी याद रखेंगे आप लोग, नरमपंथी थे ये, नरमपंथी, ठीक है, मॉडरेट। और तिलक की वही बात करेंगे तो तिलक जो है वो तो एक्सट्रीमिस्ट थे एकदम। तिलक कभी भी इंडियन नेशनल कांग्रेस के अध्यक्ष नहीं बने, कभी भी नहीं बने तिलक, लोकमान्य तिलक कभी नहीं बने, गोपाल कृष्ण गोखले बने थे, ठीक है, ये याद रखना 1905 के अंदर में, ठीक है। चलिए इंपॉर्टेंट एग्जाम के अंदर में आप लोगों से पूछा जा सकता है। सर ये क्वेश्चन कल गलत हो गया था, सीमा कुमारी बोल रहे कि कल टेस्ट जो मैंने दी थी उसमें गलत हो गया था उनका ये क्वेश्चन, लेकिन आज सही, अब सही होगा, इसी वजह से रिवीजन का महत्व है, revision is the key to success, ये याद रखेंगे आप लोग। तो आप देख सकते हो 1990 के अंदर में फिरोज शाह मेहता अध्यक्ष बने थे, फिरोज शाह मेहता। 1901 के कलकत्ता में दिनशॉ वाचा। आपको बता दूं गांधी जी ने ये पहला सेशन था जो गांधी जी ने अटेंड किया था, बताया था ना पेड क्लास में मैंने आप लोगों को वो आईएनसी वाले सेशन पढ़ाते समय कि फर्स्ट सेशन जो गांधी जी आए थे, ऐसे ही फर्स्ट सेशन जो गांधी जी ने अटेंड किया था, ठीक है, अटेंडेड बाय गांधी जी।
अब कुछ लोगों के मन में ये आ सकता है कि गांधी जी तो आए थे 1915 में। अरे तो 1915 में वो आए थे परमानेंटली, आते जाते तो रहते थे ना, आते जाते रहते थे वो, ऐसा थोड़ी था कि बस वहां जाके बस गए भाई हम तो चले परदेश अब, ठीक है ठीक है, परदेसी हो गए बस वाला काम, ऐसा नहीं था उनका। वो आते जाते रहते थे, आते भी थे कभी कभी। जब कलकत्ता में सेशन हो रहा था, दिनशा वाचा जो अध्यक्ष थे, तो उसमें वो गए भी थे बैठने के लिए, यहाँ पर मैं भी देखूँ क्या, मैं भी आ जाऊँ क्या, ठीक है यार ये तो मज़ेदार चीज़ है, 15 साल बाद आऊँगा मैं यहाँ पर मैं, ठीक है। तो इस तरीके से वो आए थे, ठीक है। तो पहला सेशन जो गांधी जी ने कभी अटेंड किया अपनी ज़िंदगी का, 1901 का सेशन था वो, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में हम लोग यहाँ पर में आगे बढ़ते हैं। Highest mountain peak in India is, Bharat की सर्वोच्च जो है वो आप लोगों की कौन सी है? सर तिलक कभी नहीं बने, ये क्वेश्चन एसएससी में आया था सर, आया है सर। समर चौहान ने आप लोगों के लिए बहुत बढ़िया मोटिवेशन दिया है। समर चौहान ने, समर ने, उन्होंने बताया है कि भाई एसएससी के अंदर में क्वेश्चन आया था कि निम्नलिखित में से कौन कभी अध्यक्ष नहीं बने, तो तिलक उसका आंसर था, जो मैंने अभी आप लोगों को बताया। इसी वजह से जो एक्सप्लेनेशन देता हूँ उस पर बहुत ज़्यादा ध्यान दिया करो। तो thank you very much Samar for the information. तो माउंट एवरेस्ट जो है फ्रेंड्स आप लोगों की सबसे ऊंची चोटी लगाने वालों, तुमको दुनिया कभी माफ नहीं करेंगी। माउंट एवरेस्ट जो है वह हमारे भारत में नहीं है, नेपाल में है, नेपाल में है। अगर मैं बात करूं हमारे भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो कुछ लोग कांचनजंगा लगा रहे हैं, कुछ लोग गॉडविन ऑस्टिन लगा रहे हैं। तो भाई ये जो गॉडविन ऑस्टिन है ना, ये हमारे भारत की सबसे ऊंची चोटी है। इसको किस नाम से जाना जाता है ये कमेंट में आप लोग आंसर करेंगे, क्या बोलते हो इसको, क्योंकि ये भी क्वेश्चन बनेगा आपका। आप प्लीज इसको याद रखिए यहाँ पर मैं, ठीक है, यहाँ पर मैं है Godwin Austen, Pakistan occupied Kashmir POK के अंदर में। अब आप बताओ, आपका बच्चा, ठीक है, आपका बच्चा पड़ोसी के घर में खेलने गया, तो क्या आपका बच्चा पड़ोसी का हो गया? नहीं, मतलब उस सेंस में नहीं बोल रहा मैं, जिस सेंस में आप लोग सोच सकते हो वैसा वाला नहीं। मतलब अब क्या उनका हो गया, उन्होंने रख लिया, नहीं अब तो हमने रख लिया, हमारा बच्चा हो गया जी। तो ऐसा थोड़ी होता। अरे भाई तुम्हारे घर में खेलने आया, तुम लोगों ने थोड़ी देर के लिए उसको बुला लिया कि आ भाई खेल करके, हम बाद में लेके जाएंगे हमारा बच्चा, हम लेके जाएंगे बाद में। तो ये चाहे आज पाकिस्तान के कब्जे में हो, लेकिन है हमारा, ठीक है, हमारा बच्चा है ये, हमारा है। तो आज पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में होने के बावजूद भी हम तो हमारे मैप में दिखाएंगे, और हमारा सबसे बड़ा जो है वो K2 है। चाहे पाकिस्तान कितना भी बोले कि हमारा वाला है गॉडविन ऑस्टिन सबसे बड़ा पीक, ठीक है, कि बोले नहीं ये हमारा लड़का है, अरे शक्ल सूरत हम पे गई है यार, हमारा लड़का है, कैसी बात कर रहे हो तुम, कैसन कैसन बातें कर रहे हैं, अजीबो गरीब। K2 इसको बोला जाता है, ये याद रखना है आप लोगों ने फ्रेंड्स, ठीक है। गॉडविन ऑस्टिन भारत का सबसे बड़ा ऊंची चोटी है, और कांचनजंगा सिक्किम में है, भारत की दूसरे नंबर की सबसे ऊंची चोटी, दूसरे नंबर की सबसे ऊंची चोटी, ठीक है, ये याद रखेंगे आप लोग।
ओके चलिए, तो आंसर आप लोगों का होगा friends option number C. Next question की तरफ मैं आगे बढ़ते हैं। ये भी देखो, ये क्वेश्चन बहुत बढ़िया है, इससे आपकी रिवीजन हो जाएंगी, इसको इंपॉर्टेंट मार्क करो आप लोग, इससे बहुत अच्छी खासी रिवीजन हो जाएंगी। जिसने इस क्वेश्चन का आंसर कर दिया उसको एक एक रुपए वाली, ठीक है, टॉफी, वो भी अपने खुद के पैसे से लेकर आज रात में खा लेना आप लोग। सर बहुत से बुक में कंचनजंगा दिया है, उन सारी बुक्स जो है उनको बोलो, उनको फ़ोन करो, बोलना ये क्या हरकत कर रहे हो करके तुम लोग। एनसीईआरटी के अंदर में K2 दिया हुआ है, गॉडविन ऑस्टिन दिया है, उसी को मानना है। मैं तो इवन इस विचारधारा को <laughs> अगर एनसीईआरटी वालों ने भी अगर मान लो कभी हटाया ना तो उनके ऊपर में आक्रमण कर दिया, भाई ऐसे कैसे तुमने पीओके को छोड़ दिया, हमारे इतने सारे लोगों ने शहादत दी है पीओके के लिए, ठीक है, पीओके चाहिए और गॉडविन ऑस्टिन भी चाहिए हमको, ठीक है। तो देखिए friends, George Yule first English president थे इंडियन नेशनल कांग्रेस के, सही बात है। कब बने थे ये आप लोग मेरे को आंसर करेंगे, देखते कितने लोग आंसर कर पाते, कब बने थे और कहाँ हुआ था सेशन। वोमेश चंद्र बनर्जी जो है पहले प्रेसिडेंट थे इंडियन नेशनल कांग्रेस के, बिल्कुल सही बात है, ठीक है, एकदम सही बात है, सही है ये। बदरुद्दीन तैयब जी जो पहले मुस्लिम अध्यक्ष थे, कब और कहाँ बने थे ये भी आप लोग बताओगे मुझे, ठीक है। तो पहला, तीसरा और चौथा तो बिल्कुल सही है। अब अगर मैं बात करूं आप लोगों से गलत वाले की, तो आपको याद रखना है कि लॉर्ड रिपन के समय में नहीं, लॉर्ड डफरिन के समय में बना था Indian National Congress, Lord Dufferin के। कितने लोगों को सही हुआ है वो मेरे को हाथ ऊपर करके बता देंगे आप लोग। लॉर्ड डफरिन के समय में बनी थी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, ना कि लॉर्ड रिपन के समय में, तो ये गलत है आपका, दूसरा वाला डफरिन के समय में बनी थी। तो कितना प्रतिशत लोगों ने आंसर दिया है टीम, एक बार बता देंगे, सी, ठीक है, आंसर दिया है 1, 3 and 4, answer is option number C, ठीक है। ऐसे करना था आप लोगों ने, बहुत बढ़िया। 2500 प्लस लाइक्स हो चुके हैं, आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया फ्रेंड्स, आप सभी लोगों ने इतना ज़्यादा जो प्यार दिया है। 3436 लोग हो चुके हैं, केवल 500 550 लोगों की जरूरत है, सब एक साथ शेयर मार देंगे, हमारा काम जो है यहाँ पर में हो जाएगा, टारगेट कंप्लीट हो जाएगा। पूरी टीम जो है मोटिवेटेड रहेंगी, जो पीछे से काम कर रही है, जो पोल दे रहे हैं सारे के सारे लोग। अच्छा, ये पूरी लिस्ट आप लोगों को मिलेंगी friend, teaching Pariksha app download करना है आप सभी लोगों ने, ठीक है। teaching pariksha ऐप में आप लोगों को मिल जाएंगी ये पूरी की पूरी लिस्ट। लॉर्ड डफरिन के समय में बनी थी 1885 के अंदर में। लॉर्ड डफरिन उस समय में भारत के वायसराय थे, ये याद रखना है आपने। इस क्वेश्चन का आंसर करो। चलो मैं अपना 100% दे रहा हूं, मैं चाहूंगा कि आप लोग भी अपना 100% दें यहां पर मैं। चलिए तो देखिए फ्रेंड्स, अगर मैं बात करूं यहां पर मैं बर्थ ऑफ सिद्धार्थ, सिद्धार्थ मतलब गौतम की बात हो रही है, गौतम बुद्ध का नाम क्या था बचपन का? सिद्धार्थ नाम था। ये एक क्वेश्चन आपका बन सकता है। उनका जन्म कहां पर में हुआ था? उनका जन्म हुआ था लुम्बिनी में। अच्छा, कितने लोगों ने कल देखा कि मैंने एनिमेटेड वीडियोस डाले आप लोगों के लिए पेड क्लास के अंदर? कितने लोगों ने देखा एनिमेटेड वीडियोस, कितने लोगों ने देखा और कितने लोगों को पसंद आया मुझे बताना, क्योंकि मैं बड़ा एक्साइटेड हूँ उसके लिए, बहुत मेहनत लगी है उसके अंदर में फ्रेंड्स आप लोगों को अरेंज करवाने में उसको, ठीक है। कितने लोगों ने देखा एनिमेटेड वीडियोस?
बिहार वाले में, DSSSB में और सुपर टेट के अंदर में डलवा दिए उसको। मैं ना बुद्धा की स्टोरीज भी डलवाने वाला हूँ आप लोगों के लिए, एनिमेटेड पूरी की पूरी एक बुद्धा सीरीज आप लोगों का, ठीक है। बुद्धा सीरीज भी आप लोगों से डलवाने वाला हूँ मैं आप लोगों। उसके बाद में एनलाइटनमेंट, उनको ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? बोध गया के अंदर में हुई थी, ठीक है, ये याद रखना है आप लोगों ने, बोध गया के अंदर में। उसके बाद में पहला प्रवचन उन्होंने सारनाथ में दिया था और उनकी जो डेथ थी कुशीनगर में हुई थी। आपको बताना ये कुशीनगर कौन से राज्य में मिलेगा, अभी आपको कमेंट करके बताइए आप लोग। तो आंसर आप लोगों को हो जाएगा option number 2, option number 2 is the correct answer, ठीक है, 2 is the correct answer. 74% लोगों ने सही आंसर दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं हम लोग। यहाँ पर में आपको बताना है इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग, और खुद से पढ़ेंगे खुद बताएंगे, क्योंकि मैं चाहता हूं कि यहाँ पर मैं कोई हिंट ना मिले आप लोगों को मेरे पढ़ते समय भी। पढ़िए सभी लोग जल्दी जल्दी से। यहाँ पर मैं जितना सोचा था उससे बढ़ के पाया है आपसे। Thank you Sukku ji, thank you very much. UP के अंदर में, उत्तर प्रदेश के अंदर में है, ठीक है। कुशीनगर, कुशीनगर, कुशीनारा के नाम से भी जाना जाता था उसको। चलिए, I hope आप लोगों ने आंसर्स लगाने स्टार्ट कर दिए होंगे फ्रेंड्स। यहाँ पर मैं देखिए, the first women president of Indian National Congress was Sarojini Naidu. तो बोल रहा है कि पहली जो अध्यक्ष थी, ठीक है, इंडियन नेशनल कांग्रेस की, वो सरोजनी नायडू थी। दूसरा बोल रहा है first Muslim president of Indian National Congress was Badruddin Tyabji. तो पहले मुस्लिम अध्यक्ष जो थे इंडियन नेशनल कांग्रेस के वो बदरुद्दीन तैयब जी थे, 1887 में बने थे। कहाँ पर? मद्रास में, मद्रास प्रेसिडेंस, मद्रास के अंदर में बने थे। तो ये तो बिल्कुल सही है। दूसरा वाला first women president, Indian women नहीं बोला है, वुमेन बोला है, केवल वुमेन बोला है। तो सरोजनी नायडू नहीं होगा, एनी बेजेंट होगा। 1917 के अंदर में बनी थी वो। और सरोजनी नायडू पहली इंडियन वुमेन थी, इंडियन वुमेन थी, ये याद रखना है आप लोगों ने, सरोजनी नायडू इंडियन वुमेन। तो ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट वाले पॉइंट है आप लोगों के, जो याद रखेंगे आप सभी लोग, ठीक है। चलिए, तो आंसर आप लोगों का क्या होगा यहाँ पर में? ओनली 2। टीम एक बार प्लीज कोई मुझे कमेंट करके बता दीजिए कितना परसेंट लोगों ने आंसर किया था। यहाँ 74% लोगों ने आंसर किया था। चलो बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में हम लोग आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर मैं फ्रेंड्स ये लिस्ट मैं आपसे फिर से कह रहा हूँ, ये पूरी की पूरी लिस्ट अगर चाहिए आपको टॉप वाली, इसमें से ही क्वेश्चन आपका आएगा फ्रेंड्स मैक्सिमम, ओके। तो जैसे देखो यहाँ पर मैं 1917 इंडियन फर्स्ट इंडियन वुमेन, तो ये ऐप डाउनलोड जरूर कर लेना है आप सभी लोगों ने teaching pariksha का। नाउ इस क्वेश्चन का आंसर जिसने कर डाला उसकी लाइफ झिंगा लाला। 2700 लाइक्स के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद फ्रेंड्स, बहुत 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 शुक्रिया आप सभी लोगों का, ठीक है। और एक साथ अगर 3400 3500 लोग शेयर मार देंगे तो 500 लोग तो आराम से आ ही जाएंगे यार।
चलिए तो देखिए अगर मैं बात करूं यहाँ पर मैं फ्रेंड्स 2023 का एबल, एबल मतलब होता है आप लोगों का फ्रेंड्स काबिल होना। तो भाई आप क्या पी पी के मैथ्स में काबिल बने थे, क्या पिए थे, ठीक है। वो बेबी बियर पी के नाचे लगली छमक छमक छम, ठीक है, तो वो छमक छमक छम ही करते रह जाएंगी। कॉफ़ी पियो, ठीक है, कैफे पियो, कॉफ़ी पियो, रात रात भर मेहनत करो, आप इतने काबिल बन जाओगे कि गणितज्ञ बन जाओगे और जो है आपको एबल पुरस्कार मिलेगा नॉर्वे की सरकार की तरफ से। तो लुई कैफरेली, कितने लोगों को ये ट्रिक याद आ गई थी मेरी जो मैंने पिछले बार बताया था? कितने लोग हैं आप लोगों में से जिसको ये ट्रिक याद आ गई थी, मुझे बताइए ताकि मुझे पता चले कि हाँ मैं जो ट्रिक से आपको पढ़ा रहा हूँ आपको दिमाग में आ जाती है क्वेश्चन देखकर, ठीक है। हाथ ऊपर करके बता देंगे कि जी हाँ सर ट्रिक याद आ जाती है। तो लुई कैफरेली जो है फ्रेंड्स ये याद रखना है, कैफे पी पी के जो है उन्होंने अपने आप को बहुत ज़्यादा काबिल बना लिया था, Louis Caffarelli. Answer is option number A. तो लुई कैफरेली एबल पुरस्कार इन्होंने जीता है, ठीक है, नॉर्वे की सरकार या नॉर्वे के जो राजा है उनके द्वारा दिया जाता है यह सम्मान। वर्ल्ड वेटलैंड डे, ठीक है, की थीम क्या है? थोड़ा सा कोशिश करो आप लोग यहाँ पर। मैं जो बच्चे ने स्टार्टिंग से लेक्चर देखा होगा उसके लिए तो बहुत आसान हो गया ये, इसीलिए कहता हूँ कि दानिश शेख जो टेलीग्राम ग्रुप है, DANISH SHEIKH, Danish Sheikh Telegram group, इस पे ज्वाइन हो जाओ, आपको जो भी जानकारी होती है ना वो वहां पर में तुरंत मिल जाती है, लेक्चर का नोटिफिकेशन मिल जाते हैं। साथ ही साथ teaching pariksha चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना ऑल नोटिफिकेशन पे, आपको जानकारी वो मिलते रहेंगे, लेक्चर टाइम पर आओगे आप, ठीक है। तो ध्यान से देखिए आप लोग, यहाँ पर मैं आपको मैंने बताया था वेटलैंड को रिस्टोर करना है, बहाल करना है हमने, ठीक है। It's time to wetland restoration, wetland को वापस से रिस्टोरेशन करने का जो है आप लोगों का समय आ चुका है अभी, ओके। तो जो बच्चा स्टार्टिंग से देख रहा है, जब मैंने आपको बताया था विश्व आर्द्र भूमि दिवस 2 फरवरी को मनाया जाता है, उसी में मैंने आपको थीम भी बताया था उसकी, तो ऐसे आप लोग इसको कर सकते थे, ठीक है। तो वर्ल्ड वेटलैंड्स डे 2 तारीख को मनाया जाता है हर साल, 2 फरवरी को आर्द्र भूमि दिवस, और वेटलैंड रिस्टोरेशन, वेटलैंड को वापस से बनाओ, ये इसकी थीम थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं हम लोग जल्दी से। यहाँ पर आप लोगों का हाल ही में भारत के राष्ट्रपति ने 7वें अंतर्राष्ट्रीय धम्म धर्म सम्मेलन का उद्घाटन किया। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ठीक है, ये आपको बता रहा हूं मैं, समझ जाओ बस, इशारा, इंपॉर्टेंट वाला क्वेश्चन है ये, बस बाद में फिर बताऊंगा आपको कि यह निम्नलिखित में से किस शहर में आयोजित किया गया था? नागपुर, न्यू दिल्ली, भोपाल, मुंबई, ठीक है। तो आंसर याद रखना है आप लोगों ने, भोपाल में। किसने इसका उद्घाटन किया था? राष्ट्रपति महोदया जो है हमारी, उन्होंने खुद ने इसका उद्घाटन किया था। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू कौन से नंबर की राष्ट्रपति है और उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ कौन से नंबर के उपराष्ट्रपति है, ये आप लोग मेरे को कमेंट करके बताएंगे सारे के सारे लोग। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू कौन से नंबर की है और उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ जो है कितने नंबर के उपराष्ट्रपति, ये आप लोग मेरे को कमेंट करके सभी लोग बताएंगे, ठीक है। तो इसका आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, भोपाल, ठीक है। भोपाल के अंदर में आयोजित हुआ था धर्म धम्म कॉन्फ्रेंस, ताकि ईस्टर्न जो कंट्रीज के धर्म है उनको बढ़ावा दिया जा सके। ओके, नेक्स्ट इस क्वेश्चन का आंसर कीजिए आप लोग, सभी लोग देखते कितने इसका आंसर कर पाते हैं। बुद्ध पूर्णिमा और Vesak is celebrated to mark the birth of Gautam Buddha. Buddha Purnima जो है गौतम बुद्ध के जन्म को मनाने के लिए सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। ये बताइए आप लोग क्या बात ये सही है? Gautam Buddha give his sermon at Bodh Gaya, उन्होंने अपना जो पहला सरमन था वो बोध गया में दिया था। दूसरी वाली तीसरी बात बोलिए, Gautam Buddha died at Kushinagar Uttar Pradesh. Kushinagar के अंदर में इनका देहांत हुआ था जो कि आज उत्तर प्रदेश के अंदर में है। बताओ आंसर क्या होगा? देखिए फ्रेंड्स, बुद्ध पूर्णिमा जो है बेसिकली हम लोग मनाते हैं गौतम बुद्ध के जन्मदिन के अवसर पर, बुद्ध पूर्णिमा। वैसे ऐसा कहा जाता है कि उनका जो देहांत था वो भी उसी दिन हुआ था, बुद्ध पूर्णिमा वाले दिन ही, लेकिन हम तो ऑब्वियस ही बात है कि बर्थडे मनाएंगे भाई, है ना। तो बुद्ध पूर्णिमा के दिन जो है हम लोग उनका बर्थ एनिवर्सरी, बर्थडे जो है वो सेलिब्रेट करते हैं। गौतम बुद्ध की बर्थडे को सेलिब्रेट किया जाता है, इसको वेसाक भी बोलते हैं, वेसाक, ओके, ये याद रखना है। गौतम बुद्ध ने अपना पहला प्रवचन बोध गया में नहीं दिया था, सारनाथ में दिया था। सारनाथ में, सारनाथ यूपी में है सारनाथ भी। बोध गया में तो उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, तो बोध गया नहीं है, सारनाथ होगा। तो दूसरा वाला गलत है। तीसरा वाला बिल्कुल सही है, गौतम बुद्ध की जो निधन है वो कुशीनगर में हुआ था, कुशीनगर, इसी को कुशीनारा भी बोला जाता है, तो कभी कंफ्यूज मत होना, कुशीनारा, ठीक है, उत्तर प्रदेश के अंदर में ही है आज। तो पहला और तीसरा, 3 is the answer. मैं जल्दी से देखना चाहूंगा कि कितने प्रतिशत लोगों ने सही आंसर दिया है। 68% लोगों ने सही आंसर दिया है, क्या बात है। 3550 बच्चे हो चुके हैं, 450 की ज़रूरत है। वो एक ऐड याद आती है मुझे, ठीक है, वो एक बड़ा प्यारा सा सुंदर सा था, थोड़ा है थोड़े की ज़रूरत है, है ना। तो जल्दी जल्दी से 4000 क्रॉस करना है आप सभी लोगों ने। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग यहाँ पर आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। यहाँ हमारे ये पूरा का पूरा इन्फॉर्मेशन आप लोगों को जो है teaching pariksha ऐप के ऊपर में मिल जाएंगी, तो आप ऐप को डाउनलोड कर लेना। ऐप पे मैं पीडीएफ को रख दूंगा, लेकिन जो बच्चे लाइव देख रहे हैं पूरा का पूरा उन लोगों के लिए रहेगा। यहाँ पर मैं आप लोग जो है जल्दी से जाकर teaching pariksha ऐप को डाउनलोड कर लेंगे आज, या फिर आज के आज जो लोग भी जाएंगे आज पूरा दिन भर रख दूंगा मैं उसको। राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम किस अधिवेशन में पहली बार गाया गया था? तो वंदे मातरम जो सॉन्ग है वो पहली बार किस अधिवेशन में पहली बार गाया गया था कांग्रेस के? तो आपको बता दूं फ्रेंड्स कि 1896 का वो साल याद करो जब आप बहुत छोटे थे, ठीक है, बहुत बहुत ज़्यादा छोटे। उस समय में क्या हुआ था, सेशन हो रहा था कलकत्ता में, कलकत्ता में सेशन हो रहा था और इस सेशन के अध्यक्ष थे रहमतुल्लाह एम सयानी, RM Sayani. कौन थे? RM Sayani. सयाने लोग ही करते हैं भाई इतने बड़े बड़े काम, है ना। तो रहमतुल्लाह एम सयानी, रहमतुल्लाह एम सयानी, ठीक है, मुस्लिम अध्यक्ष थे, दूसरे नंबर के इंडियन नेशनल कांग्रेस के मुस्लिम अध्यक्ष। इनके समय में पहली बार इंडियन नेशनल कांग्रेस के सेशन में वंदे मातरम गीत गाया गया था। वंदे मातरम सुजलाम सुफलाम मलयज शीतलाम मातरम वंदे मातरम। तो वंदे मातरम गीत जो है फ्रेंड्स आपको याद रखना है, कलकत्ता अधिवेशन 1896 के अंदर में गाया गया था, ठीक है, 1896 के अंदर में। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एग्जाम के अंदर में आप लोगों से पूछा जा सकता है, ठीक है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में हम लोग यहाँ पर में आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। हम लोगों का जो आप लोगों को आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। 1896 में गाया गया था, ये भी याद रखना है आप लोगों ने वंदे मातरम सॉन्ग। 3661 हो चुके हैं, केवल 300 लोगों की जरूरत है। जल्दी जल्दी से यहाँ पर इसको फैलाते रहेंगे आप लोग। D is the correct answer. Next question की तरफ में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं फ्रेंड्स की जो वंदे मातरम सॉन्ग है आप लोगों का, इसके लेखक कौन है? तो बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय या फिर इनको चटर्जी भी कहा जाता है। बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय बोलो या बंकिम चंद्र चटर्जी बोलो आप लोग, एक ही बात है। उनका एक उपन्यास है आनंद मठ, उसमें उन्होंने इसकी रचना की थी आनंद मठ के अंदर में। ओके, स्वतंत्रता के बाद जयपुर में आयोजित होने वाला भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन का अध्यक्ष कौन था? ये क्वेश्चन भाई कर दो, मजा आ जाएंगे एकदम, ठीक है, एकदम मजेदार क्वेश्चन है, बहुत मजेदार क्वेश्चन। हाँ, वो रहमतुल्लाह एम सयानी सेकंड नंबर के मुस्लिम प्रेसिडेंट थे इंडियन नेशनल कांग्रेस के, ये याद रखना 1896 में। ये क्वेश्चन आया था bpsc में एक बार कि थर्ड नंबर के कौन थे, सॉरी सेकंड नंबर के कौन थे, ठीक है। Now friend देखिए, स्वतंत्रता के बाद मैं आपको बताता हूँ हुआ क्या था, ध्यान से समझना मेरी बात को। 1940 में रामगढ़ में सेशन हुआ, रामगढ़ का चक्की का आटा खा के रामगढ़ में सेशन हुआ, ठीक है, रामगढ़ में। और फिर उसके बाद डायरेक्टली हुआ 1946 में, 1946 में मेरठ में। इतने दिनों में सेशन हुआ ही नहीं, ठीक है, मेरठ में हुआ, मेरठ में इतने दिनों में सेशन हुआ ही नहीं 6 साल तक। और 6 साल तक लगातार मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जो है ये अध्यक्ष बने रहे लगातार 6 साल तक। मेरठ सेशन के बाद में जो अध्यक्ष बने थे आपके वो थे जेबी कृपलानी, जेबी कृपलानी। अब फिर हम लोगों ने गप मार दी, ठीक है, हमने जो है डायरेक्टली 1948 में सेशन किया आज़ादी के बाद, और ये सेशन हमने किया था जयपुर में, जयपुर में। और इस सेशन के अंदर में पत्ताभी सीतारमैया, पी सीतारमैया, सीतारमैया ये अध्यक्ष बन गए। जो हारे थे ना 1939 के अंदर में सुभाष चंद्र बोस से, वो बन गए आखिरकार। भगवान के घर देर है लेकिन अंधेर नहीं है। तो फ्रेंड्स फाइनली स्वतंत्रता के बाद जयपुर में जो आयोजित होने वाला भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन था उसके अध्यक्ष बने थे पत्ताभी सीतारमैया। भगवान के घर देर है अंधेर नहीं है ऐसा बोल के राहत की सांस ली होगी उन्होंने।
बन गया। नहीं तो danish sir फिर बोलते पढ़ाते बच्चों को कि कभी तो मैं बना ही नहीं है, तो ये तो बाद में भी नहीं बना था कभी भी। तो फाइनली भाई बन गया, चलो बच गई danish sir और उनके बच्चों के सामने इज्जत बच गई। हाँ चलो, ऐसा मतलब उन्होंने रात की सांस ली होगी। सीतारामैया को ऑफिशियल हिस्टोरियन ऑफ, यार आप लोग देखो मैं आपको एक एक इन्फॉर्मेशन एक्स्ट्रा वाली दे रहा हूँ। 3700 बच्चे जुड़ चुके हैं, 4000 करना है। इसी से मेरे को मोटिवेशन मिल रही है कि आप लोग जो है कर रहे हो, यहाँ पर मैं लाइक शेयर का आप लोग करते रह रहे हो, सब्सक्राइब कर रहे हो। मैं बता रहा हूँ आपको official historian of India, Indian National Congress, official historian, आधिकारिक इतिहासकार किसको कहा गया है इंडियन नेशनल कांग्रेस का? सीतारामैया को कहा गया है, पी सीतारामैया को कहा गया है, ये याद रखना है आप लोगों ने। पत्ता भी सीतारामैया को। ये क्वेश्चन आया था एक एग्जाम में कि आधिकारिक इतिहासकार इंडियन नेशनल कांग्रेस का किसको माना जाता है, आधिकारिक इतिहासकार, तो पत्ताभी सीतारामैया को माना जाता है, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। आप लोगों का नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर में ये रहा, तारे का रंग जो है किस बात का संकेत है? तारे का रंग किस बात का संकेत है? बिना ऑप्शन के आंसर कर सकते हो क्या आप लोग? तारे का रंग किस बात का संकेत है? तारे का रंग किस बात का संकेत है? क्या ये आपके पृथ्वी से दूरी का संकेत है? क्या ये तापमान का संकेत है? क्या ये इसकी चमक का संकेत है? क्या ये उसके सूर्य से दूरी का संकेत है? तो देखिए तारा जितना ज्यादा गर्म होगा ना फ्रेंड्स, उतना ज्यादा जो है वो ब्लू हो जाता है, ठीक है। ब्लू आईज हिप्नोटाइज तेरी करती है मेनू, ठीक है। तो वो ब्लू आईज जो है वो उसकी बहुत ज्यादा गर्म है, ठीक है, गरम गरम आंखें उसकी, एकदम गर्म आंखें, ब्लू आईज हिप्नोटाइज कर रही है ना, तो गर्म आंखें उसकी, ऐसा समझ लेना। मतलब जस्ट अगर वो अगर सूरज होती तो शायद उसकी आंखें, और अगर मान लीजिए वो रेड कलर का है, ठीक है, रेड कलर का है, तो उतना उसका तापमान जो है वो कम है, ठीक है, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने, उतना उसका तापमान कम है। वैसे इतना भी कम नहीं कि आप छू के देख लो उसको, ठीक है, ठीक है, छू के देखो वाला भी इतना भी ठंडा नहीं है, लेकिन वेरिएशन है। तो ये इतना वेरिएशन बहुत ज़्यादा आता है, बीच में भी बहुत सारे हैं, लेकिन आपको बता रहा हूँ कि ये टेम्परेचर दर्शाता है उसका कलर, बेसिकली टेम्परेचर। तो आंसर जो है आप लोगों को हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो तापमान जो है वो कलर को दर्शाता है, आप लोगों का ये याद रखना है, ठीक है। तापमान, रंग जो है वो तापमान को दर्शाता है। सर कितने खुश हो जाते हैं जब व्यूवर्स इंक्रीज होते हैं, तो ऑब्वियस सी बात है, कुछ तो मोटिवेशन चाहिए होंगे ना, मैं भी इंसान हूँ, ठीक है, एक तरीके का आप ही की तरह, ठीक है। तो इंसान लोग जो है वो खुश होते हैं छोटी छोटी चीज़ों के अंदर में। Now friends, हमारे सौर मंडल में निम्न में से कौन से दो ग्रह पूर्व से पश्चिम की ओर चक्कर लगाते हैं? दो दोस्त है, दो ग्रह है, 8 प्लैनेट्स है हमारे, ठीक है, ठीक है, 8 प्लैनेट्स है, और 8 प्लैनेट जो है उनमें से फ्रेंड्स आप लोगों के 2 प्लैनेट्स ऐसे हैं जो पूर्व से पश्चिम की ओर चक्कर लगाते हैं। जल्दी जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा आप लोगों का, पूर्व से पश्चिम की ओर चक्कर लगाने वाले, ठीक है। Venus, Uranus, Mercury, Venus, Uranus, Neptune, Mercury, Uranus, जो उल्टी दिशा में घूम रहे हैं बेसिकली, ठीक है। सर के पास भी दिल है, अरे हाँ यार, हाथ पैर आंख नाक के साथ में मैं तो दिल भी उल गया, मेरे पास दिल भी है, धड़क भी रहा है वो।
तो वीनस और यूरेनस, वीनस जो है फ्रेंड्स ये आप लोगों का शुक्र ग्रह, ये अपोजिट, मतलब बाकी इससे क्वेश्चन हमारा क्रिएट होता है, अर्थ कौन सी डायरेक्शन में घूमती है, आप लोग बताओगे मुझे अर्थ कौन सी डायरेक्शन में घूमती है। वीनस और यूरेनस ये दो जो है आपके पूरब से पश्चिम की तरफ में जाते हैं, मतलब पूरब से पश्चिम की तरफ में ये मूव कर रहे हैं, ठीक है। जबकि हमारी जो अर्थ है, एनसीईआरटी में दिया हुआ है आप लोगों का ये पॉइंट याद रखेंगे आप लोग कि हमारी अर्थ जो है वो वेस्ट डायरेक्शन से ईस्ट डायरेक्शन की तरफ में जाती है। इसी वजह से सारे के सारे तारे, सूरज वगैरह हमें ईस्ट से वेस्ट की तरफ में जाते हुए दिखते हैं, उल्टी दिशा में। तो ये भी आप लोग याद रखोगे। ओके, चलिए ये याद रखना है आप लोगों ने, इंपॉर्टेंट पॉइंट है आप लोगों का। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं हम लोग। हमारे सूर्य से पृथ्वी की दूरी कितनी है? तो लगभग लगभग दूरी कितनी है, जल्दी जल्दी से बताएंगे आप सभी लोग। सूरज से पृथ्वी की लगभग दूरी कितनी है? केवल 100 बच्चे दूर है हम लोग यहाँ पर में 1,97,000 सब्सक्राइबर्स से। और बहुत जल्द जो है फ्रेंड्स हमारा संडे से पहले जो है मोस्ट प्रोबेबली 2 लाख का टारगेट कंप्लीट हो जाएगा, और फिर संडे के दिन हम लोग करेंगे बड़ी वाली मैराथन आप लोगों के लिए। तो सब लोग तैयार रहना संडे के दिन, एकदम नहा धो के मस्त पैकी, ठीक है, नाश्ता उश्ता करके जल्दी जल्दी से तैयार हो जाना सभी लोग। आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आप लोगों का, तो आंसर है आप लोगों का 15 करोड़ किलोमीटर, 15 करोड़ किलोमीटर। लेकिन अगर आपको मिलियन में लिखना हो तो आपको लिखना होता है 150 मिलियन, क्योंकि 10 लाख का मतलब होता है 1 मिलियन, ठीक है, 10 मिलियन का मतलब होता है 1 करोड़, 1 करोड़, ठीक है। तो 150 मिलियन का मतलब होगा 15 करोड़, 15 करोड़ लगभग लगभग है 49.6 मिलियन किलोमीटर, मतलब 14.6 करोड़ किलोमीटर है, ठीक है। लेकिन हम उसको रफली आपके एनसीईआरटी के अंदर में 150 मिलियन किलोमीटर दिया हुआ है, तो वो आप लोग उसको मान के चल सकते हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में हम लोग आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर में एक करंट अफेयर की बहुत ही इंपॉर्टेंट वाली न्यूज़ है आपकी, ठीक है। अच्छा, आज आप लोगों की जो है फ्रेंड सेल भी चली हुई है, इसका भी आप लोग लाभ उठा सकते हो। teaching pariksha के जितने भी है चीज़ें, चाहे कोई भी आपका कोई भी कोर्स हो उसके ऊपर में, ठीक है, मंथ एंड सेल चली हुई है आप लोगों की, तो मंथ एंड सेल का आप लोग जो है फायदा उठा सकते हो, ठीक है, ऐप के ऊपर में। सर ये मस्त पैकी क्या होता है? मस्त पैकी मतलब होता है मस्त पैकी। ओके, तो निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार ने लाडली बहना योजना शुरू की है? लाडली बहना योजना गुजरात, आसाम, मेघालय, मध्य प्रदेश। तो फ्रेंड्स मध्य प्रदेश ने लाडली बहना योजना शुरू किया है। लाडली बहना, आपके जो मामा हैं उन्होंने आपकी मम्मी के लिए क्या किया है, लाडली बहना स्कीम योजना शुरू की है, जिससे क्या होगा फ्रेंड्स कि 1000 रुपये पर मंथ जो है वो जो लोअर या जो मिडिल क्लास के सेक्शंस की महिलाएं हैं उनको 1000-1000 रुपये दिए जाएंगे हर महीने, ठीक है। तो जो भी घर की एल्डर वुमेन होंगी, जो सबसे मतलब घर की महिला होगी, उसको 1000-1000 रुपये दिए जाएंगे, मतलब 12,000 रुपये महीना।
ओके, तो ये याद रखना है लाडली बहना। तो भाई लाडली बहना स्कीम याद रखना आप लोग, मध्य प्रदेश ने किया है, ठीक है, मध्य प्रदेश सरकार ने लाडली बहना स्कीम को। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं। इस क्वेश्चन को आप लोग आंसर करेंगे, लेकिन उससे पहले जो है जल्दी से आप लोग मेरे को बताइए कि गज उत्सव कहाँ पर में आयोजित हुआ था। तब तक आप लोग कमेंट करके बताएंगे, तब तक मैं उसका आंसर छुपा लेता हूँ, ठीक है, वो दिख रहा है। तो गज उत्सव जो है आप लोगों ने बताना है, गज उत्सव, ठीक है, आपका कहाँ पर में गज उत्सव कहाँ पर में मनाया गया था, ठीक है। बहुत बढ़िया फ्रेंड्स, चलिए आप लोगों ने आंसर कर दिया है। तब तक मैं आपको बता दूं गज उत्सव जो है फ्रेंड्स आसाम के काजीरंगा के अंदर में मनाया गया था। आसाम काजीरंगा के अंदर में, काजीरंगा में गज उत्सव। गज उत्सव, गज मतलब ही होता है हाथी, ठीक है, तो काजीरंगा के अंदर में, ये भी याद रखना है आपने। सप्तऋषि में 7 तारे होते हैं, यह अरसा मेजर तारामंडल का हिस्सा है। तो सप्तऋषि जो है फ्रेंड्स 7 तारों का समूह है, 1 2 3 4 5 6 7, ठीक है, ये ऐसे 7 तारे हैं। अगर ये जो नीचे वाले 2 तारे आपके ऐसे आप एक लाइन बनाओगे इन नीचे वाले 2 तारों से मिलाकर, तो यहाँ पर मैं आप लोगों को जो है ना ध्रुव तारा दिखाई देगा। सप्तऋषि तारे की मदद से आप लोग जो है ध्रुव तारे को पहचान सकते हैं, जिसको आप पोल स्टार भी बोलते हो या नॉर्थ स्टार बोलते हो। तो कभी भी अगर नॉर्थ डायरेक्शन पता करनी है तो ये वाली चीज़ को ढूंढो, इसको ढूंढो, इसको आप ढूंढ लोगे। फिर नीचे के 2 तारे से लेकर ऐसे नीचे वाला जो तारा है उसके ऊपर वाले तारे की तरफ में लाइन बनाओ और उस लाइन को एक्सटेंड करो, तो एक चमकदार तारा आपको मिलेगा, वो ध्रुव तारा है आपका, ठीक है, ध्रुव तारा या नॉर्थ स्टार भी उसको बोलते हो आप लोग, क्योंकि वो हमेशा नॉर्थ डायरेक्शन में रहता है ना, इसी वजह से उसको नॉर्थ तारा बोलते हैं आप लोग। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। हम लोग यहाँ पर में हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर में ये रहा, पृथ्वी से तारों की दूरी मापने की इकाई क्या है? What is the distance, what is the unit of measurement of the distance of stars from the earth? तो किलोमीटर में, फैथम में, प्रकाश तरंग में, प्रकाश वर्ष में से इनमें से कोई नहीं। बताइए आंसर क्या होगा। और अगर आंसर ई होता है तो आप लोग कमेंट में आंसर करेंगे, पोल में आंसर नहीं करेंगे आप लोग उसको फिर, ठीक है। बताइए आंसर क्या होगा आपका। बिल्कुल, तो देखिए अगर मैं बात करूं यहाँ पर मैं फ्रेंड्स पृथ्वी से, ठीक है, ये मान लीजिए हमारी पृथ्वी है और यहाँ पर मैं बहुत बहुत दूर कोई एक तारा है, ठीक है, अब वो इतना दूर है, इतना दूर है, इतना दूर है कि किलोमीटर में मापना मुश्किल नहीं है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, हम लोग जो है इसकी दूरी को मापते हैं, ठीक है, लाइट ईयर में। मतलब मैं अगर एक लाइट की बीम छोड़ूं, उस लाइट को यहाँ तक पहुंचने में मान लीजिए 4 साल लग गए, फॉर एग्जाम्पल 4 ईयर्स लग गए, तो मैं बोलूँगा कि ये जो डिस्टेंस है यहाँ से यहाँ तक का वो 4 लाइट ईयर्स का डिस्टेंस है, 4 लाइट ईयर्स का डिस्टेंस है ये डिस्टेंस, ठीक है, डिस्टेंस। तो लाइट ईयर के अंदर में मापा जाता है डिस्टेंस को, दूरी मापने का इकाई है ये, ठीक है, प्रकाश वर्ष बोलते हैं आप लोग इसको। प्रकाश को एक साल में तय करने में दूरी जितनी लगती है उतना।
हमारी सौर प्रणाली निम्नलिखित में से किस आकाशगंगा का एक हिस्सा है, बताइए। और जल्दी जल्दी से देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं 3800 लोग हैं, केवल 200 लोगों की जरूरत है हमें। पूरे के पूरे 3800 लोग एक साथ शेयर मार दीजिए, ठीक है। लाइक और शेयर कर देंगे तो यूट्यूब अपने आप ही इसको जो है वो प्रमोट कर देगा और मैं आप लोगों के लिए फिर और ज़्यादा सेशंस ले पाऊंगा। चलिए, अगर हम लोग बात करेंगे friends, our solar system is a part of which galaxy, हमारा सोलर सिस्टम कौन से गैलेक्सी का पार्ट है? तो हमारा सोलर सिस्टम जो है वो मिल्की वे गैलेक्सी का पार्ट है, मिल्की वे गैलेक्सी का पार्ट, ठीक है, मिल्की वे गैलेक्सी, ठीक है। इसको दुग्ध मेखला भी बोलते हैं हिंदी में, दुग्ध मेखला। और हमारी सबसे पास वाली गैलेक्सी कौन सी है? ये गैलेक्सी है हमारी, स्पाइरल गैलेक्सी है, ऐसी बहुत सारी, ठीक है। इसमें खरबों तारे और हम कहाँ होंगे, ठीक है, मैं तो यहाँ दिखा भी नहीं सकता आप लोगों को हम लोग कहाँ होंगे अगर मैंने इसको दिखाया तो, इतनी बड़ी है ये हमारी गैलेक्सी। और हमारे पास वाली दूसरी सबसे पास की जो गैलेक्सी है वो है एंड्रोमेडा गैलेक्सी, एंड्रोमेडा गैलेक्सी। आज से करीब 4 अरब साल बाद, ठीक है, 4 अरब, ठीक है, 400, ठीक है, ट्रिलियन ईयर्स के बाद में जो है फ्रेंड्स क्या होगा आप लोगों का, ईयर्स के बाद में ये दोनों के दोनों गैलेक्सी आपस में मिल जाएंगी, आपस में एक दूसरे के तरफ में आ रही है और दोनों आपस में मिल जाएंगी, ठीक है, एक दूसरे में मिल जाएंगी। लेकिन तब तक आप ना मैं ना कोई ना कुछ भी नहीं रहने वाला है, ठीक है, हम लोग रहने ही नहीं वाले उतने समय तक, लंबे समय तक, इतने लंबे समय तक इंसानों का वजूद ही नहीं रहेगा उस समय तक तो उस पर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं हम लोग। यहाँ पर में answer is option number C, आकाशगंगा बोलते हैं हम लोग। शून्य भेदभाव दिवस कब मनाया जाता है? शून्य भेदभाव दिवस, zero discrimination day, zero discrimination day कब मनाया जाता है? जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे कब मनाते हो आप लोग? बहुत बढ़िया। देखिए फ्रेंड्स, अगर हम लोग यहाँ पर मैं बात करेंगे जीरो डिस्क्रिमिनेशन की, तो जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे मनाया जाता है आप लोगों का 1 मार्च को, ठीक है। भेदभाव नहीं करना है, एक भी व्यक्ति के साथ में भेदभाव नहीं करना है, नहीं तो बहुत मार पड़ेंगी आप लोगों को, ठीक है, सरकार के द्वारा, तो भेदभाव नहीं करना है। तो जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे, इस बार की थीम थी सेव लाइफ डीक्रिमिनलाइज, मतलब जीवन को बचाओ, डीक्रिमिनलाइज करो। आप भेदभाव करके किसी को जेल में डाल देते हो, उसके साथ भेदभाव किया है, ठीक है, तो भेदभाव वगैरह भी मत करो किसी के साथ में, बचाओ उन लोगों को, डीक्रिमिनलाइज करो। अगर आपने किसी को क्रिमिनल घोषित कर दिया है किसी कारण से भेदभाव करके आपने, तो उसको डीक्रिमिनलाइज करो, ठीक है, अपराध मुक्त करो उसको। 3 तारीख को जो है आपका वाइल्ड लाइफ डे मनाया जाता है, वाइल्ड लाइफ डे, ठीक है, वाइल्ड लाइफ डे। और 4 तारीख को मनाया जाता है national security day, national security day. याद करवाया था मैंने पिछले लेक्चर में, जिन्होंने भी नहीं देखा है वो क्या करेंगे, teaching pariksha चैनल को सब्सक्राइब करके उसमें जाएंगे आप लोग लेक्चर्स के अंदर में, लाइव सेशंस के अंदर में, वहां पर मैं आपको मिल जाएगा teaching pariksha के लेक्चर्स में सारे के सारे लेक्चर्स आप लोगों को।
ठीक है। तो सेफ्टी डे के बारे में भी आपको बताया था मैंने, है ना, कि भाई 3 लोग क्या कहेंगे, तो 3 लोग तो जंगल में थे, वाइल्ड लाइफ डे उन्होंने मना लिया। फिर उन्होंने अगले दिन उस चौथे इंसान को ढूंढा और उनको मारने के लिए, चौथे इंसान को मारने के लिए 4 तारीख को गए वो लोग मारने के लिए, मार्च मतलब मारने के लिए। सरकार ने इसलिए उसकी सिक्योरिटी के लिए नेशनल सिक्योरिटी डे घोषित कर दिया। ट्रिक से याद आ गया ना आप लोगों को? चलिए अच्छा, ये भी एक बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ठीक है। सरकार जो है वो सस्ते दाम पर आपको जेनेरिक दवाइयाँ उपलब्ध करा रही है, ठीक है, सस्ते दाम पर। तो जन औषधि, ठीक है, जन औषधि दिवस मनाया जाता है जेनेरिक दवाइयों को बढ़ावा देने के लिए। जो आप लोगों की दवाइयाँ होती है ना, सस्ती दवाइयाँ जो होती है, जो मतलब ब्रांड के साथ में अगर दवाई खरीदोगे तो महंगी मिलेगी, वही दवाई आप जेनेरिक खरीदोगे बिना किसी ब्रांड नेम के तो सस्ती पड़ेगी। असर लगभग लगभग वही होता है उसका, लेकिन बहुत ज़्यादा प्राइस में फ़र्क आ जाता है। अगर 100 रुपये की एक गोली है तो ये 2 रुपये की मिलेगी आपको जेनेरिक वाली। तो जन औषधि दिवस 7 मार्च को मनाया जाता है, 7 मार्च को। आप समझ लीजिए अगर आपने किसी के साथ जो है, किसी का साथ ले लिया, मान लो कि यहाँ पर मैं, ये मेरा चरणदास है, ठीक है, ये मेरी चमेली बाई है, ठीक है, चरणदास और चमेली की शादी हो गई। मेरा चरणदास बहुत भोला भाला था, इसने इसका साथ ले लिया, हम साथ साथ है। इतनी पिटाई की चमेली बाई ने इसकी, चरणदास की, कि उसको औषधि की ज़रूरत पड़ गई, बहुत मारा बेचारे को। अब पूरे पैसे जो है ना उसके चरणदास के चमेली बाई ने साड़ियों पे उड़ा दिए कि भाई मैं तो इतनी वाली साड़ी लूंगी। गोलगप्पे वाला ने अपनी बिल्डिंग खड़ी कर ली, ठीक है, चमेली बाई ने पूरे पैसे उड़ा दिए। अब बेचारा चरणदास मार भी खाया, तबीयत भी खराब हो गई, तो वो सस्ती दवाई के चक्कर में गया, सस्ती भी और अच्छी भी दवाई, सस्ती और अच्छी, क्योंकि बाई के पास पैसे नहीं बचे ना मेरे चरणदास के पास में, तो अच्छी दवाई चाहिए उसको, सस्ती भी चाहिए और अच्छी भी चाहिए, क्योंकि पैसे ही नहीं बचे, चमेली बाई ने सारे खत्म कर दिए, है ना, साथ साथ के चक्कर में। तो 7 मार्च को मनाया जाता है जन औषधि दिवस, ठीक है। मार्च मतलब मार, बहुत मार खाया चरणदास ने, सस्ती दवाई और अच्छी दवाई उसको मिलने लगी फिर, ठीक है। तो ये याद रखेंगे आप सभी लोग। चलिए आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा फ्रेंड्स, ठीक है। 5वें नंबर का जन औषधि दिवस मनाया हम लोगों ने इस बार 7 मार्च 2023 को। सस्ती भी और अच्छी भी उस बार इसकी थीम थी। इस क्वेश्चन का आंसर करो आप सभी लोग, ठीक है, जल्दी से बताइए यहाँ पर मैं आप लोग इसका आंसर क्या होगा आपका, ठीक है। सौर मंडल के बाहर सीरियस नामक चमकीले तारे को ब्लैंक के रूप में भी जाना जाता है। सीरियस सबसे ज्यादा चमकीला तारा है हमारे सोलर सिस्टम का, सबसे चमकीला तारा, ठीक है, सबसे ज्यादा चमकीला तारा, उसको किस नाम से जाना जाता है? और तो सीरियस नाम का जो हमारा तारा है फ्रेंड्स, इसको डॉग स्टार के नाम से भी जानते हैं आप लोग, डॉग स्टार के नाम से। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, डॉग स्टार। सीरियस जो है ये सबसे ज्यादा चमकीला तारा है हमारे आकाश का, सौर मंडल के बाहर सबसे ज्यादा अगर कोई चमकीला तारा हमें दिखाई देता है वो है हमारा डॉग स्टार सीरियस, ठीक है। तो जो लोग सीरियस होते हैं वो लोग फ्रेंड्स सबसे ज्यादा चमकते हैं, ये याद रखना है आप लोगों ने। ये सीरियस इस प्रकार से दिखाई देता है, दक्षिणी गोलार्ध से दिखाई देगा आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों का, किसने रूढ़िवादी हिंदू भावना का लाभ उठाने के लिए शिवाजी और गणेश उत्सव को बढ़ावा दिया था? शिवाजी उत्सव और गणेश उत्सव को बढ़ावा दिया था, बताइए। शिवाजी उत्सव और गणेश उत्सव को बढ़ावा दिया, चलिए जल्दी जल्दी से बताते जाएंगे। देखिए 333 मतलब 3333 लाइक्स हो चुके हैं यहाँ पर मैं, जो मैं देख पा रहा हूँ यहाँ पर मैं डैशबोर्ड के ऊपर में यूट्यूब स्टूडियो के अंदर में 3 लाख मतलब 3333, तो 3333 हो चुका है। तो जल्दी जल्दी से फ्रेंड्स इसको यहाँ पर मैं 4444 भी कीजिए। तो किसने रूढ़िवादी हिंदू भावना का लाभ उठाने के उद्देश्य से शिवाजी और गणेश उत्सव को बढ़ावा दिया था? बाल गंगाधर तिलक ने। तो महाराष्ट्र के अंदर में बाल गंगाधर तिलक ने जो है वो शिवाजी उत्सव और गणेश उत्सव मनाने की शुरुआत की थी, ये याद रखना है आप लोगों ने। तो आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। तो गणेश फेस्टिवल उन्होंने 1893 में और शिवाजी महोत्सव जो है उन्होंने 1895 में मनाना स्टार्ट किया था लोकमान्य तिलक ने। लोकमान्य तिलक जो है फ्रेंड्स इन्होंने दो अखबार भी निकाले थे, केसरी और मराठा। तो केसरी अखबार और मराठा अखबार किसका था ये याद रखेंगे आप लोग, ठीक है। बाल गंगाधर तिलक या लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक का था, ये याद रखना है आप लोगों ने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स आप लोगों का। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में हम लोग आगे बढ़ते हैं आप लोगों के, ठीक है। एवी कल्चर का, एवी कल्चर क्या होता है आप लोगों का? एवी कल्चर, सीरियस को डॉग स्टार क्यों कहते हैं, कोई पूछ रहा था। एक्चुअली में जो वो तारामंडल का हिस्सा है ना, तारामंडल या नक्षत्र मंडल का जो हिस्सा है, जो तारों का पैटर्न बनता है, ऐसे पैटर्न जो बनते हैं ना तारों के पैटर्न, आप लोगों को याद होगा, ऐसे कुछ तो भी ऐसे पैटर्न वगैरह जो बन जाते हैं, उसको आप लोग जो है वो नक्षत्र मंडल बोलते हैं, ठीक है, कॉन्स्टिलेशन। तो ये जो है आप लोगों का, ठीक है, ये कैनिस मेजर नाम का एक तारामंडल, एक नक्षत्र मंडल है, कैनिस मेजर नक्षत्र मंडल, कैनिस मेजर, जिसका मतलब होता है आपका ग्रेटर डॉग। तो उस तारामंडल का वो हिस्सा है, उस तारामंडल के अंदर में है वो, उस तारामंडल का पार्ट है। इसी वजह से जो है उसको फ्रेंड्स हम लोग डॉग स्टार बोलते हैं, क्योंकि जिस तारामंडल में वो है उस तारामंडल का नाम ही कैनिस मेजर है, जिसको ग्रेटर डॉग कहा जाता है, तो इस वजह से उसको डॉग स्टार कहते हैं। तो एवी कल्चर जो है फ्रेंड्स आप लोगों का क्या हो जाएगा, आप लोगों का aviculture breeding of fish, silkworm, birds या ग्रेप्स। तो कीपिंग और रेयरिंग ऑफ बर्ड्स, इसको एवी कल्चर कहा जाता है आप लोगों का, एवी कल्चर। तो प्लीज इसको भी आप लोग थोड़ा सा याद रखोगे फ्रेंड्स, एवी कल्चर। तो बर्ड्स को पालना, बर्ड्स को, ठीक है, ये एवी कल्चर कहलाता है। बाकी के भी देख लेते हैं, फिश को क्या कहा जाता है, सिल्क वॉर्म को क्या कहा जाता है और ग्रेप्स को क्या कहा जाता है, एक बार बता सकते हो कमेंट में आप लोग, कमेंट करके। 3816 हो चुके हैं फ्रेंड्स, 200 से भी कम बच्चे की जरूरत है, और जल्दी जल्दी से आप लोग इसको फैला देंगे जल्दी से सभी लोग।
Was part of, स्वतंत्रता के बाद संविधान में स्थानीय सरकार कहाँ का हिस्सा था? ठीक है, सरकार का हिस्सा था। तो आपको पता होना चाहिए फ्रेंड्स कि हम जब 1947 में आज़ाद हुए और हमारा संविधान जो लागू हुआ 1950 के अंदर में, उस समय हमारे पास में इतनी फैसिलिटी नहीं थी कि हम लोग पूरे देश के अंदर में पंचायती राज लागू कर सके, पूरे देश के अंदर में हम लोग जो है गांव-गांव में चुनाव करवा सके, गांव के सरपंच का, वार्ड मेंबर्स का चुनाव करा सके, इतनी हमें कैपेसिटी नहीं थी। हमें लोकसभा का चुनाव करवाने में 2 साल लग गए। ठीक है, तो हमने क्या किया, हमने एक तरीका निकाला बीच का। हमने सोचा कि directive principle of state policy ये कंपलसरी है नहीं, ये केवल एडवाइस है आने वाली सरकारों के लिए। तो हम क्या करते हैं, आर्टिकल नंबर 40 जो कि directive principle of state policy का हिस्सा है, आर्टिकल नंबर 40 इसके अंदर में हम लोग इसको रख देते हैं, ताकि आने वाली सरकार जब मौका मिले, जब इन्वायरमेंट ऐसा बन जाए, जब उसके पास फैसिलिटी आ जाए कि वो हर गांव में चुनाव करवा सके, पंचायती राज बना सके, म्युनिसिपैलिटी, म्युनिसिपल कॉरपोरेशन, नगर पंचायत, ये सब बना सके, तब वो कर ले इसको। तो लोकल गवर्नमेंट या पंचायती राज जो है आर्टिकल नंबर 40 में रखा गया था आज़ादी के बाद। बाद में जो है 1992 में हमने संविधान संशोधन करके उसको कंपलसरी बना दिया। डीपीएसपी कंपलसरी नहीं होता है, वो सरकार पर निर्भर करता है कि सरकार उसको लागू करना चाहती है या नहीं करना चाहती। ये कंसेप्ट हमने आयरलैंड से लिया था, ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। डीपीएसपी का कंसेप्ट कहाँ से लिया गया था? Directive principle of state policy, राज्य के नीति निर्देशक तत्व या राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत, आयरलैंड से। हमारे भारत के संविधान में ये पार्ट नंबर 4 में दिया गया है। हमारे भारत के संविधान के अंदर में आप लोगों को पता है फ्रेंड्स कि टोटल 25 पार्ट है। आज शुरुआत में 22 थे, आज 25 हो गए हैं बड़ा बड़ा के। तो पार्ट नंबर 4 के अंदर में डीपीएसपी दिया हुआ है, ये भी याद रखेंगे। आर्टिकल नंबर 36 से लेकर आर्टिकल नंबर 51 तक के आर्टिकल सारे directive principle of state policy के हैं। ठीक है, जितना अच्छे से आप पढ़ोगे उतना ज़्यादा जानकारी देकर मेरे को पढ़ाने में आपको मजा आएगी। तो जितना ज़्यादा आपका रिस्पॉन्स रहेगा, जितना ज़्यादा आप लोग जो है यहाँ पर मैं मुझे रिस्पॉन्स दिखाओगे, उतना ज़्यादा मैं आप लोगों को एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दिया करूंगा। ठीक है, ठीक है। लोकल सेल्फ गवर्नमेंट को जो है क्या कहा जा सकता है? देखिए फ्रेंड्स, हमारे भारत के अंदर में केंद्र सरकार है, ठीक है, उसके नीचे में है राज्य सरकार, ठीक है, राज्य सरकार। अब केंद्र सरकार मोदी जी, राज्य सरकार आपके मुख्यमंत्री लोग, अब क्या इनके पास में जाएंगे कि भाई हमारे गांव में जो है हमको जो है शौचालय बनाना है, मोदी जी किधर बनाए हम लोग यहाँ पर में, ठीक है। मोदी जी बोलेंगे यार वो बहुत दूर पड़ेगा यार, मतलब मान लो कि danish sir की क्लास देख रहे हो तुम और तुमको जल्दी से जाके आना है एकदम, ठीक है, हेडफोन्स तुम्हारे पास में वायरलेस वाला है नहीं, तो तुम कैसे करोगे? तो एक काम करो, इधर बना लो, पास में बना लो, पास में ज़्यादा अच्छा रहेगा करके। तो मोदी जी आके डिसाइड करेंगे यहाँ पर में। तो पावर का डिसेंट्रलाइजेशन करना पड़ेगा, विकेंद्रीकरण, पावर जनता के हाथ में देना पड़ेगा, वो डिसाइड करे उनको कहाँ बनाना है भाई शौचालय, उनके हिसाब से, उनकी सुविधा के हिसाब से।
अरे बाजार कहाँ पर में भराना है, स्कूल कहाँ बनाना है गांव में, रास्ते कहाँ के बनाने हैं। तो डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन, सेंट्रलाइजेशन का मतलब होता है पावर को एक तरफ में डाल देना, और डिसेंट्रलाइजेशन का मतलब होता है पावर को नीचे की तरफ में ट्रांसफर करना पावर को। तो डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन, लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का एग्जांपल है local self government. Local level पे ही अपने फैसले ले लो, ठीक है, डिसेंट्रलाइज करना, विकेंद्रीकरण करना, ठीक है। और हमारे जो गांधी जी थे वो इसके बहुत बड़े समर्थक थे डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन के, ठीक है। भारत में स्थानीय स्वशासन का जनक किसको कहा जाता है? लोकल सेल्फ गवर्नमेंट का जनक, इसको बहुत इंपॉर्टेंट मार्क कीजिए आप सभी लोग, ठीक है। और अभी मुझे कोई थोड़े दिन पहले बता रहा था कि अभी एक एग्जाम हुई थी अराउंड 15 दिन पहले, उसके अंदर में भी ये क्वेश्चन आया, जुडिशरी वाली एग्जाम हुई थी, बिहार जुडिशरी की एग्जाम, उसके अंदर में ये क्वेश्चन आया था, ठीक है, कि जनक किसको कहा जाता है, लोकल गवर्नमेंट का जनक किसको कहते हैं, ठीक है। तो लोकल गवर्नमेंट का जनक भारत के अंदर में फादर ऑफ स्थानीय स्वशासन, ठीक है, ये किसको कहा जाता है? तो ये आप लोग थोड़ा सा याद रखेंगे फ्रेंड्स, ठीक है, ये आप लोग थोड़ा सा याद रखेंगे। आंसर आप लोगों को हो जाएगा लॉर्ड रिपन। लॉर्ड रिपन जो है फ्रेंड्स, इन्होंने क्या किया था मैं बताता हूँ आपको। 1882 के अंदर में, 1882 में इन्होंने एक रिजोल्यूशन निकाला था। रिजोल्यूशन कानून नहीं था वो, एक रिजोल्यूशन था, केवल एक आदेश पत्र निकाला था, जिसके अंदर में इन्होंने कहा कि भाई हमें क्या करना है, हमें जो है जो स्थानीय स्वशासन है, मतलब पंचायतें वगैरह जो लोकल लेवल पे बनती रहती थी छोटी छोटी सी, उनको बढ़ावा देना है। हमारे भारत में तो पहले से ही थोड़ा थोड़ा तो होता ही था गाँव वगैरह में, ठीक है, उनको बढ़ावा देना है करके एक रिजोल्यूशन। तो इन्होंने काफ़ी ज़्यादा प्रयास किया था, कानून नहीं बना पाए, प्रयास किया था, लेकिन इन्होंने इसी वजह से स्थानीय स्वशासन का जनक इनको माना जाता है, लॉर्ड रिपन को। आपके बिहार जुडिशरी की एग्जाम के अंदर में क्वेश्चन आया था अभी कुछ 15 दिन पहले। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में हम लोग आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर मैं आप लोगों के, तो ये है लॉर्ड रिपन, और इनका दिल जो है, दिल, इनका दिल भारत के लिए धड़कता था। मैं आपको बार बार बता चुका हूँ, इन्होंने हमेशा कहा है कि इनका दिल भारत के लिए धड़कता था, ठीक है, अपने देश से ज्यादा भारत के लिए धड़कता था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, इस क्वेश्चन का आंसर कीजिए। पंचायती राज व्यवस्था के बारे में बलवंत राय मेहता की संस्तुतियों में निम्नलिखित में से कौन एक सही नहीं है? कौन सा वाला सही नहीं है? ठीक है, तो village level, block level, district level, state level, तो ये बताइए आप लोग। Okay, village level, block level, panchayat. देखो बलवंत राय मेहता, सबसे पहली बात तो बलवंत राय मेहता समिति बनी कब थी? तो ये बनी थी आपकी 1957 में। अपने आप में एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको याद करो सभी लोग। देखो बलवंत राय मेहता समिति बनाई गई थी आपकी जवाहरलाल नेहरू के समय में, ठीक है, 1957 में। उन्होंने कहा कि हर गांव के अंदर में एक ग्राम पंचायत होनी चाहिए, ब्लॉक लेवल पे मतलब कुछ पंचायतों का, आसपास वाली पंचायतों का ग्रुप बना दो, उसको पंचायत समिति बोलो, और पूरे जिले के स्तर के ऊपर में जो पंचायत रहेंगी, जो सबकी देखरेख करेंगी, उसको डिस्ट्रिक्ट काउंसिल या जिला परिषद बोला जाएगा। उन्होंने कहीं पे भी स्टेट काउंसिल या स्टेट लेवल की कोई बात नहीं की थी, तो आंसर ये हो जाएगा क्योंकि कौन सा नहीं है ये बोला है। तो पहले तीन के बारे में उन्होंने कहा था पंचायत में, ठीक है, लेकिन स्टेट लेवल पे ऐसी कोई पंचायत बनानी है ऐसा कोई उन्होंने नहीं कहा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में हम लोग आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। ये आपको दिखा दूं, बलवंत राय मेहता कमेटी बनी थी आप लोगों की 1957 के अंदर में। ओके, गांव पंचायत या ग्राम पंचायत, फिर ठीक है ब्लॉक लेवल के ऊपर में पंचायत समिति और डिस्ट्रिक्ट लेवल के ऊपर में आप लोगों का डिस्ट्रिक्ट लेवल पे डिस्ट्रिक्ट पंचायत। अशोक मेहता समिति की सिफारिश क्या थी? अशोक मेहता समिति ये भी पंचायत के लिए बनाई गई थी आप लोगों की, ये बनाई गई थी 1977 में, ठीक है। बलवंत राय मेहता की समिति के 20 साल के बाद में, बलवंत राय मेहता कमेटी के 20 साल बाद, ठीक है, मोरारजी देसाई के समय में। बलवंत राय मेहता ने कहा था कि 3 स्तर होने चाहिए, एक होना चाहिए विलेज पंचायत, एक होना चाहिए पंचायत समिति ग्रुप और एक होना चाहिए जिला परिषद। ऐसे 3 लेयर बनाए थे उन्होंने, 3 स्तर। बट अशोक मेहता समिति ने केवल 2 ही स्तर बताए थे, 2 टायर सिस्टम। उन्होंने कहा कि 2 ही स्तर होने चाहिए, डायरेक्ट पंचायत समिति और जिला परिषद। विलेज में हर गांव में पंचायत का चुनाव कराना संभव नहीं है, ऐसा अशोक मेहता का मानना था, ठीक है। तो ये उनकी खास बात थी एक, ठीक है, कि 2 टायर सिस्टम वाला दिया उन्होंने, बाकी सबने जो है वो 3 टायर सिस्टम दिया था। जिस समिति ने सिफारिश की थी सबसे पहले कौन सी समिति ने सिफारिश की थी? लक्ष्मीकांत बुक जो है उसके अंदर में भी दिया गया है कि कौन सी समिति थी, और bpsc ने भी यही आंसर माना हुआ है आपका कि किस समिति ने सिफारिश की थी कि पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक मान्यता दी जानी चाहिए, संवैधानिक मान्यता दे देनी चाहिए आप लोगों की इसको, तो संवैधानिक मान्यता दे देनी चाहिए पंचायती राज को। तो ये LM Singhvi committee जो थी आपकी 1986 में बनी थी ये कमेटी, LM Singhvi committee. इन्होंने सबसे पहले कहा था कि भाई हमको क्या करना चाहिए, संविधान में ही ऐड कर दो, एक संविधान संशोधन लेकर आओ और संविधान में ही ऐड कर दो पंचायती राज को, तभी सारे लोग इसको मानेंगे। तो answer is option number E. Next question, cultivation of grapes is known as, अंगूर की खेती को क्या कहा जाता है? रेशम के कीड़ों का उत्पादन, रेशम के कीड़े, यार ये क्या क्वेश्चन नहीं है, मतलब झंडू बाम क्वेश्चन है एक नंबर का, ठीक है। अंगूर की खेती को रेशम के कीड़ों का पालन क्यों कहेंगे हम लोग हिंदी में? मतलब ना अंगूर उत्पादन खत्म हो गया। और भाई बहुत खर्चा है, बहुत खर्चा है उसमें भी, ठीक है, केवल 77% लोगों ने आंसर सही दिया था बी, 77% लोगों ने, ठीक है, 77%। कुछ लोगों ने, 13% लोगों ने तो ए आंसर भी लगाया, सेरीकल्चर। क्या करते हो यार, बोल मैं रहा हूं और थक आप रहे हो। सरकारिया आयोग बना था, सरकारिया कमीशन, याद होगा आप लोगों को, कभी ना कभी नाम सुना होगा सरकारिया कमीशन, ठीक है, मिस्टर सरकारिया के नेतृत्व में बना था ये सरकारिया कमीशन 1983 में। इसका मेन उद्देश्य क्या था, किस चीज के ऊपर में इसका फोकस था सरकारिया कमीशन का? तो सरकारिया कमीशन का जो मेन फोकस था फ्रेंड्स वो था सेंटर स्टेट रिलेशन, केंद्र सरकार और राज्य सरकार के बीच में कैसे जो है तालमेल को बढ़ाया जा सकता है, ये इनका मेन उद्देश्य था। ये याद रखना है आप सभी लोगों ने। केंद्र सरकार और राज्य सरकार के तालमेल को बढ़ाने के लिए सरकारिया कमीशन का गठन 1983 के अंदर में किया गया था, ठीक है, ये याद रखेंगे आप सभी लोग। Okay, B is the correct answer. Next question की तरफ में आगे बढ़ते हैं। आप लोगों का चुनाव आयोग की सिफारिश किसने की थी कि राज्य में, हर राज्य के अंदर में अपना चुनाव आयोग होना चाहिए जो पंचायतों का चुनाव खुद करवाए। पंचायतों का चुनाव राज्य सरकार अपने चुनाव आयोग से खुद करवाए, क्योंकि भारत का जो चुनाव आयोग है से इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, वो हर राज्य के पंचायत में जाके थोड़ी ना चुनाव करवा सकता है। राज्य को चाहिए कि अपना अपना चुनाव आयोग वो खुद बनाए। ऐसा सबसे पहले बार गाडगिल कमेटी ने कहा था, गाडगिल कमेटी ने, गाडगिल समिति, ठीक है, 1988 में बनी थी ये गाडगिल समिति, इन्होंने कहा था। तो ये याद रखना है, गाडगिल समिति ने सबसे पहले कहा था कि भाई हमें क्या करना चाहिए, हमें जो है वो election commission, state election commission का गठन करना चाहिए हर राज्य के अंदर में, state election commission, Gadgil committee. अच्छा, इस क्वेश्चन का आंसर जिसने कर डाला उसकी लाइफ झिंगा लाला। बताओ, बिहार टीचर का कट ऑफ एक निकलेगा या अलग अलग निकलेगा सर, इसके बारे में कुछ बताए। बिहार टीचर का कट ऑफ एक निकलेगा या अलग निकलेगा सर, इसके बारे में कुछ एक बार बताए। विशाल कुमार ने एक ही कमेंट को कॉपी पेस्ट करके दो बार लिखा है। तो भाई लोग और उनकी बहनों, ऑब्वियस सी बात है कि जो महिलाएं हैं उनका कट ऑफ अलग आएगा क्योंकि उनके लिए रिजर्वेशन है, ठीक है। पुरुषों का तो मतलब तुम्हारे को तो मतलब बेटा जो करते हो ना तुम लोग हरकत, अब भुगतो, ठीक है, लो मस्त पैकी अच्छे से और ज़्यादा मेहनत करो, जबकि लड़की और ज़्यादा मेहनत कर रही है, मैं उल्टा ये देख रहा हूँ, ठीक है। लड़के लोग तुम भी मेहनत करो भाई लोग, बहुत ज़्यादा भाई की इज्जत मत डुबा देना, ठीक है, मेहनत करो वहाँ पर मैं। और ऑब्वियस सी बात है अलग अलग कैटेगरीज जो है उनकी अलग अलग आएगा, और हर कैटेगरी के अंदर में भी महिलाओं को 50% है तो उनकी महिलाओं का अलग रिजर्व वो आएगा, सबसे कम आएगा EWS की महिलाओं का, ठीक है। तो आपको बता दूं फ्रेंड्स, बलवंत राय मेहता समिति बनी थी आपकी 1957 के अंदर में, सबसे पहले यही बनी थी, तो तीन एक ही जगह पे दिया हुआ है पहले में, सी is the answer, ठीक है। अशोक मेहता समिति जो है 1977 में बनी थी आप लोगों की। LM Singhvi committee जो है आप लोगों की बनी थी 1986 में, और GV की राव कमेटी बनी थी एक साल पहले 1985 में। तो सबसे पहले कौन दिख रही है आपको? एक ही तो दिख रही है यहाँ पर में, है ना, एक ही दिख रहा है आप लोगों को, सी is the answer, है। चलिए बहुत बढ़िया फ्रेंड्स, 3800 के करीब यहाँ पर मैं आप लोगों ने लाइक कर दिया। आप सभी लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया फ्रेंड्स, इतना ज़्यादा आप लोगों का प्यार देने के लिए। जितना ज़्यादा आप लोग रिस्पॉन्स कर रहे हो उतना ज़्यादा मेरा और पढ़ाने के में मन कर रहा है कि भाई मैं और आप लोगों को पढ़ाता रहूँ, रुकूँ ना करके, ठीक है। नहीं तो अदरवाइज अब तक तो एनर्जी ड्रेन हो जाती, लेकिन आप लोग एनर्जी दे रहे हो तो आपकी एनर्जी से मैं और जो है क्वेश्चन आपको करवाता हूँ। 73rd number का संविधान संशोधन जो है आपको बताना है कि कौन से आर्टिकल के तहत प्रभावी बनाया गया था संविधान। 73वें नंबर का संविधान संशोधन पंचायती राज से डील करता है, पंचायत से। पहले वो आर्टिकल नंबर 40 में था, उसी का इस्तेमाल करके 73rd number का संविधान संशोधन किया गया, क्योंकि हमारे DPSP में बोला गया था कि हम जो है संवैधानिक संशोधन करके हम लोग कोशिश करेंगे कि हम लोग जो है भारत के अंदर में पंचायती राज व्यवस्था को लागू करने की कोशिश करे, ठीक है। ये आप लोगों ने याद रखना है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एग्जाम के अंदर में आप लोगों से ये पूछ सकते हैं। ओके, चलिए बाकी मैं आप लोगों को जो है फ्रेंड्स इसके बारे में काफ़ी सारी और भी जानकारी दे सकता था, लेकिन जल्दी जल्दी से हम लोग आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर मैं आपको बताना है, consider these two statements about globe. The equator represent the 0 degree longitude. Equator जो होता है आपका वो 0 डिग्री लॉन्जिट्यूड को बताता है। Equator is an imaginary line that divides globe into two parts. ये भी बता दो आप लोग, इसमें से आंसर क्या होगा आप लोगों का। बहुत बढ़िया। देखिए फ्रेंड्स आप लोगों के यहाँ पर मैं आंसर्स जो है मेरे पास में आ गए हैं आप लोगों के। तो अगर मैं बात करूँ यहाँ पर मैं इक्वेटर जो है वो 0 डिग्री तो है, लेकिन लॉन्जिट्यूड नहीं है, वो लैटिट्यूड है, लैटिट्यूड, ठीक है, अक्षांश है वो, ठीक है, देशांतर नहीं है, अक्षांश है, ठीक है, अक्षांश, अक्षांश जो लेटा हुआ होता है। तो आपका अगर ये ग्लोब है तो ये लेटा हुआ है, लैटिट्यूड है 0 डिग्री वाला, जो खड़ा होता है उसको लॉन्जिट्यूड बोला जाता है, देशांतर। तो ये तो आपका गलत हो गया, पहला ही गलत हो गया। तो जहाँ जहाँ ए दिया है ए is true काट दो, both A and B are true इसको भी काट दो, ए और बी आप, ए और सी आपके एलिमिनेट हो गए। इक्वेटर जो है एक इमेजिनरी लाइन है जो ग्लोब को दो पार्ट में बांटती है, बिल्कुल बांटती है। ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है आपका उत्तरी गोलार्ध, और ये सदर्न हेमिस्फीयर है दक्षिणी गोलार्ध। तो उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध आप लोगों का हो गया यहाँ पर में। तो बी वाला बिल्कुल सही है, बी is true, तो आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। तो जितने भी लोग यहाँ पर मैं आंसर किए हैं, ठीक है, उन सभी लोगों को कॉन्ग्रेचुलेशंस। 70 कितना परसेंट लोगों ने आंसर किया था एक बार मेरे को बता देंगे प्लीज, ठीक है। चलिए बाकी आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पर मैं फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में हमारे आप लोग देख सकते हो यहाँ पर में जो खड़े वाले होते हैं ना प्राइम मेरिडियन वगैरह, उनको लॉन्जिट्यूड कहा जाता है, और जो आड़े होते हैं उनको लैटिट्यूड कहा जाता है। तो ये 0 डिग्री इक्वेटर जो है 0 डिग्री लैटिट्यूड है आपका, और ये इक्वेटर क्या करता है, अर्थ को दो भाग में बांटता है, उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध में, ठीक है, उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध के अंदर में। तो ये आप लोगों ने ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में हम लोग आगे बढ़े। हमारे भारत की मुख्य भूमि, ठीक है, कहाँ से कहाँ तक फैली हुई है भारत की मुख्य भूमि। अब ध्यान रखना है आप लोगों ने, भारत की मुख्य भूमि कहाँ से कहाँ तक फैली हुई है, ठीक है। आपको बेसिकली यहाँ पर मैं ये बोला जा रहा है, सिंपल भाषा के अंदर में मैं अगर बात करूँ आप लोगों से, तो आपसे ये बोल रहे हैं कि भारत का लैटिट्यूडनल एक्सटेंट कितना है मेनलैंड का। मेनलैंड यहाँ पर मैं जो मेन जो पॉइंट है आप लोगों का फ्रेंड्स वो है मेनलैंड से, ठीक है, मुख्य भूमि से क्या है।
बहुत बढ़िया। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर मैं बात करूं यहाँ पर मैं मेन लैंड वाली आप लोगों की, तो यहाँ से हमारी पृथ्वी देखिए यहाँ पर मैं कुछ इस प्रकार से है, ठीक है। ये है आपका 0 डिग्री वाला इक्वेटर और हमारा भारत यहाँ पर में है, तो हम लोग नॉर्थ में है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में। तो यहाँ से यहाँ तक का जो एक्सटेंड है वो कितना ये बोला है, तो भारत यहाँ से जो स्टार्ट होता है आपका वो होता है 8 डिग्री 4 मिनट नॉर्थ से, और कहाँ तक गया हुआ है ये 37 डिग्री 6 मिनट नॉर्थ तक आप लोगों का यहाँ पर में फैला हुआ है ये भारत का, ये अक्षांशीय विस्तार है भारत का, ठीक है। तो D is the correct answer. मैं आपको यहाँ पर मैं दिखाना चाहूंगा, ये देखिए यहाँ से जो है भारत हमारा ये है, ठीक है, 8 डिग्री 4 मिनट नॉर्थ से स्टार्ट होकर 37 डिग्री 6 मिनट नॉर्थ तक, ये याद रखोगे आप लोग, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। मुख्य भूमि की बात हो रही है, अगर अंडमान निकोबार से गिनोगे तो ये तो और ज्यादा कम हो जाता है आप लोगों का, यहाँ पर मैं 6 डिग्री 45 मिनट हो जाता है आप लोगों का अंडमान निकोबार से गिनोगे तो। ये वाली लाइन का भी बता दूं मैं आप लोगों को लिख के, कितने लोग चाहते हैं लिख के बता दूं तो मैं बता देता हूं आप लोगों को। ये अंडमान निकोबार ये वाला लाइन अगर आपसे बोला जाए कि पूरा कितना है विस्तार है, ठीक है, तो थोड़ा सा 2 डिग्री और नीचे जाना पड़ेगा आप लोगों को, तो ये आप लोगों का हो जाएगा फ्रेंड्स 6 डिग्री 45 मिनट नॉर्थ से स्टार्ट होता है ये, अंडमान निकोबार से गिनेंगे तो। लेकिन क्वेश्चन में बोला गया था मुख्य भूमि कहाँ से स्टार्ट होती है, तो ये 8 डिग्री 4 मिनट नॉर्थ हो जाएगा आपका। और अंडमान निकोबार से स्टार्ट होता है आप लोगों का जो इंदिरा पॉइंट है आपका, ठीक है, ये वाला पॉइंट आपका सबसे दक्षिण वाला 6 डिग्री 45 मिनट नॉर्थ से स्टार्ट होता है। तो ये आप लोग याद रख सकते हो दोनों के दोनों पॉइंट, ठीक है। चलिए now friends next question आप लोगों का, इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग करेंगे, जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा। 3900 लाइक्स आप लोगों के हो चुके हैं, आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। 4000 से हम लोग बहुत ज़्यादा पास में है लाइक्स के। ममता कुमारी, आप आज वाली टेस्ट के अंदर में आपको बिल्कुल वो एक्यूरेट मिलेगा, don't worry, tension मत लो आप। आज वाली जो टेस्ट है ना उसके अंदर में एक्यूरेट मिलेगा ये वाला आंसर। बहुत बढ़िया। आप लोगों के देखिए फ्रेंड्स आंसर्स यहाँ पर में आ गए हैं। मैड्रिड इंटरनेशनल जो पुस्तक मेला है उसके अंदर में थीम देश कौन सा है? वैसे 2023 के अंदर में कलकत्ता में हो रहा है, कोलकाता में, ठीक है, कोलकाता के अंदर में हो रहा है ये फेस्टिवल। इसमें हम लोगों ने क्या किया है फ्रेंड्स, इसमें हमने जो है, ठीक है, जो ग्रीस है, एक सेकेंड, लो क्लास चल क्लास, तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आप लोगों का जो 2025 है इसके अंदर में आप लोगों का मैड्रिड के अंदर में जो अंतर्राष्ट्रीय पुस्तक मेला होने वाला है उसका थीम देश कौन सा है ये बोला है। तो यहाँ पर में ये हमारा इंडिया हो जाएगा। तो अभी 2023 के अंदर में जो कलकत्ता में हो रहा है ये, ठीक है, उसके अंदर में हम लोगों ने थीम देश किसको रखा हुआ है यहाँ पर में, तो ये इसको इसके अंदर में हम लोगों ने ग्रीस को रखा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर में उन्होंने क्या किया है उसका उल्टा हमारे साथ में किया है, आटा साटा, ठीक है। मतलब इस एक बार हमने स्पेन को रखा हुआ है बेसिकली, तो जो स्पेन है, ठीक है, वो कलकत्ता जो बुक फेयर है आपका इंटरनेशनल कोलकाता बुक फेयर, उसके अंदर में स्पेन है, ठीक है, उसकी राजधानी है मैड्रिड, मैड्रिड। तो ये आप लोगों का रहेगा थीम देश। वही अगर 2025 के अंदर में जब होगा international Madrid international book fair, उसमें इंडिया रहेगा उसका। तो आटा साटा, तुम हमको रख लो थीम देश, तुम हम तुमको रख लेंगे, ऐसा वाला इन लोगों का चल रहा है। तो आपको याद रखना है कि फ्रेंड्स 46 नंबर का इंटरनेशनल बुक फेयर कहाँ पर में हुआ, तो कोलकाता में हुआ था, सॉल्ट लेक पर। 2025 में कहाँ पर में होने वाला है, मैड्रिड में, स्पेन के अंदर में। और इसमें भारत जो है थीम कंट्री रहेगा, भारत रहेगा थीम कंट्री। तो लिख दो आप सभी लोग कमेंट बॉक्स के अंदर में, ताकि आप लोगों को याद हो जाए ये चीज़, हमेशा हमेशा के लिए याद हो जाए। जल्दी जल्दी से लिख देंगे सभी के सभी लोग, बहुत बढ़िया, ठीक है। यहाँ पर मैं आप लोगों के आंसर्स भी आ रहे हैं और आप लोगों ने लिखना भी स्टार्ट कर दिया है, क्या बात है। केवल 50 और सब्सक्राइबर्स की ज़रूरत है हम लोगों को, जल्दी से हम लोग जो है वो 1,97,000 सब्सक्राइबर्स का परिवार हो चुका होगा। तो teaching pariksha के चैनल को सब्सक्राइब भी सभी लोग जल्दी जल्दी से ज़रूर कर देंगे। तो दो क्वेश्चन यहाँ से क्लियर हो गए। 46 नंबर का कोलकाता बुक फेयर, 46 नंबर का इंटरनेशनल बुक फेयर कहाँ हुआ, कोलकाता में, ठीक है। 2025 का कहाँ होने वाला है, स्पेन, मैड्रिड के अंदर में, और भारत उसका थीम कंट्री रहेगा। और कोलकाता बुक फेयर का थीम कंट्री कौन था, स्पेन था, ठीक है, स्पेन था। और जब मैड्रिड में होगा स्पेन के अंदर में, तो हम उसके थीम कंट्री रहेंगे। इस तरीके से आटा साटा, ठीक है, ये कर लिया हम लोगों ने। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं। भारतीय संविधान में मौलिक अधिकार किस भाग में दिए गए हैं? भारतीय संविधान में मौलिक अधिकार किस भाग में दिए गए हैं, ये बताएंगे आप सभी लोग, जल्दी बताइए आप लोग। देखिए फ्रेंड्स, हमारे भारत के संविधान के अंदर में अगर मैं बात करूं, भारत के संविधान के अंदर में टोटल 25 पार्ट है, 25 पार्ट्स है, 25 पार्ट्स है हमारे, ठीक है, टोटल 25 पार्ट्स है। और पार्ट नंबर 1 के अंदर में जो है वो भारत और भारत की टेरिटरी के बारे में दिया गया है, इंडिया और इंडिया एंड it's territory, ठीक है, टेरिटरी टेरिटरी ये दिया गया है। दूसरा वाला पार्ट जो है आपका नागरिकता से डील करता है, सिटीजनशिप, नागरिकता वाला जो प्रावधान है वो इसमें दिया गया है, कौन नागरिक होगा कौन नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद में पार्ट नंबर 3 की अगर मैं बात करूं, जो कि आपका आंसर भी है, इसके अंदर में आप लोगों का दिया गया है यहाँ पर मैं इसमें, ठीक है, फंडामेंटल राइट्स के बारे में, फंडामेंटल राइट्स ही पूछा है ना, तो फंडामेंटल राइट्स आपका ई में दिया गया, मतलब पार्ट नंबर 3 में दिया गया है। अब इतना खर्चा हो गया मालिक तो बाकी का भी बता ही देता हूँ, है ना, तो इतना खर्चा हो गया तो बाकी दो को क्यों छोड़े, उसको भी बता ही देता हूँ आप लोगों को मैं।
क्या पता कुछ भी पूछ ले एग्जाम में। पार्ट नंबर 4 में आपका डीपीएसपी है। बताओ जल्दी से डीपीएसपी कहाँ से लिया था हम लोगों ने, कौन से देश से उधार लिया है डीपीएसपी को? आयरलैंड से उधार लिया है हमने, ये याद रखना है आप लोगों ने। और पार्ट नंबर 5 जो है आप लोगों का, पार्ट नंबर 5 ये सेंट्रल गवर्नमेंट, केंद्र सरकार से डील करता है। सेंट्रल गवर्नमेंट, केंद्र सरकार, केंद्र से, सेंट्रल गवर्नमेंट से डील करता है। और पार्ट नंबर 6 जो है वो राज्य सरकारों से डील करता है, ठीक है, राज्य सरकार से, ठीक है। डीपीएसपी को क्या बोला जाता है? डीपीएसपी को directive principle of state policy, राज्य के नीति निर्देशक तत्व, ठीक है, सिंपल सी बात है आप लोगों की, है ना। चलिए 4000 लाइक्स हो चुके हैं, आप सभी को बहुत सारा कॉन्ग्रेचुलेशन फ्रेंड्स। और मुझे लग रहा है कि बहुत जल्दी जो है हम लोग यहाँ पर में 1,97,000 सब्सक्राइबर्स भी पूरा कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में हम लोग आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर में आपको बताना है कि in the preamble of constitution adopted on 26 November 1949, ठीक है, कौन से वर्ड प्रेजेंट नहीं थे, वो बाद में जोड़े हैं हम लोगों ने। कौन से तीन शब्द थे जो मौजूद नहीं थे भारत के संविधान के अंदर में? जल्दी जल्दी से आंसर करेंगे इस क्वेश्चन का आप लोग कि भाई कौन से तीन शब्द ऐसे थे जो हमारे भारत के संविधान के अंदर में, ठीक है, उस समय नहीं थे, हमने बाद में उसको जोड़े हैं, प्रस्तावना के अंदर में नहीं थे। तो आपको बता दूं फ्रेंड्स कि हम लोगों ने क्या किया, ठीक है, हमने 19, ठीक है, 76 के अंदर में 1976 में 42वां संविधान संशोधन किया, 42nd constitutional amendment act. इसमें हमने हमारे प्रियम्बल के अंदर में तीन शब्द जोड़े थे, ठीक है। हमने जोड़े हैं फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आप लोगों का सेक्युलर, पंथ निरपेक्ष, ये वाला शब्द हमने जोड़ा है, ठीक है, समाजवादी शब्द जोड़ा है और अखंडता को जोड़ा है। रिपब्लिक पहले से था हमारे प्रियम्बल में। तो 1 2 and 3, 1 2 3, A is the answer, ठीक है। तो कौन से संविधान संशोधन के जरिए जोड़ा गया, ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। रिपब्लिक हमारे संविधान के अंदर में, हमारे संविधान की प्रस्तावना में पहले से था, ठीक है। तो आज जो हम हमारी प्रस्तावना को पढ़ते हैं कि हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, ठीक है, लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए, तो ये समाजवादी और पंथ निरपेक्ष बाद में जोड़ा गया है, ठीक है। उसमें व्यक्ति की गरिमा, राष्ट्र की एकता और अखंडता, एकता पहले से था, अखंडता शब्द को जोड़ा गया है, ठीक है। तो सोशलिस्ट, सेक्युलर और इंटीग्रिटी, ये तीन शब्द जोड़े गए हैं हमने बाद में। तो आपसे ये पूछा जाता है, प्लीज इसको याद रखिए, 42वें संविधान संशोधन के जरिए इसको किया गया है, ठीक है। और आगे में भी आप लोगों से पूछे जाने की बहुत ज्यादा प्रबल संभावना है इसकी, ठीक है। तो इसके लिए आप लोगों ने तैयार रहना है सभी लोगों ने। चलिए now friends, आगे में एक क्वेश्चन आप लोगों का जो है वो आपकी स्क्रीन के ऊपर में ये रहा, जस्ट अ सेकंड।
चलिए इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग करेंगे फ्रेंड जल्दी जल्दी से। यह I hope आप लोगों को समझ गया। ये पूरी लिस्ट अगर आपको चाहिए तो teaching pariksha ऐप डाउनलोड कर लेना, ऐप के अंदर में आपको मिल जाएगा फ्रेंड, teaching pariksha ऐप के अंदर में, ठीक है। मंथ एंड सेल चल रही है तो आप लोग उसके अंदर में भी बहुत सारा जो है वो जो हैवी डिस्काउंट चल रहे हैं उसका भी आप लोग लाभ उठा सकते हो। जो टेस्ट सीरीज है उन सारी चीज़ों के ऊपर में भी हैवी डिस्काउंट चल रहा है तो उसका भी आप लोग लाभ उठा सकते हो। आपको बताना है निम्नलिखित में से कौन सा एकमात्र महाद्वीप है जिसमें से कर्क रेखा, मकर रेखा और भूमध्य रेखा एक साथ जाती है। सुपर टेट के अंदर में, यूपी सुपर टेट के अंदर में भी आ चुका है ऑलरेडी ये क्वेश्चन आप लोगों का, और आगे में भी जो है आप लोगों से पूछे जाने की संभावना बनती है इस क्वेश्चन की। तो बताइए जल्दी से इसका आंसर क्या होगा, ठीक है, बताएंगे सभी लोग जल्दी जल्दी से। बहुत बढ़िया, ठीक है। आप लोगों के जो है फ्रेंड्स आंसर मेरे पास में यहाँ पर मैं आने स्टार्ट हो गए हैं आप लोगों के। तो देखिए फ्रेंड्स, अफ्रीका जो है वो एकमात्र महाद्वीप है जहां से तीनों रेखाएं जाती है आप लोगों की। मैप के थ्रू भी देख लेते हैं हम लोग। ये है आपका इक्वेटर, 0 डिग्री वाली लाइन, ठीक है। तो इक्वेटर जाता है, इक्वेटर, ठीक है। ये है tropic of cancer, 23.5 degree north वाली लाइन भारत में से भी जाती है, ठीक है। और ये ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, मकर रेखा, ठीक है, ये भी अफ्रीका में से जाती है। तो अफ्रीका एकमात्र महाद्वीप है जिसमें से तीनों के तीनों रेखाएं जाती है, तीनों रेखाएं। तो ये भी आपको याद रखना है। कितने प्रतिशत लोगों ने आंसर यहाँ पर मैं दिया हुआ है, 60, पोल बहुत जल्दी बंद कर दे रहे हैं टीम, 68% लोगों ने आंसर किया है यहाँ पर मैं, ठीक है। चलिए बहुत अच्छी बात है, 4100 लाइक्स हो चुके हैं फ्रेंड्स, बहुत बढ़िया। ऐसे ही आप लोग जो है जल्दी जल्दी से आगे बढ़ाते रहिए, मेरे को एनर्जी आप ही लोगों से मिल रही है, ठीक है। इसके अलावा जो है फ्रेंड्स एक क्वेश्चन आप लोगों का फ्रेंड्स जो कि मुझे लग रहा है कि जिसके बहुत हैवी चांसेस है एग्जाम के अंदर में पूछे जाने के, जो मैंने कल टेस्ट में भी दिया था, जो जिन बच्चों को मैंने पेड क्लास के अंदर में टेस्ट ली थी उसके अंदर में, ठीक है। जल्दी से बताएंगे इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा आप लोगों का जी। फिर उसके बाद में हम लोग आगे बढ़ते हैं हमारे एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के तरफ में। तो दूरदर्शन के तरफ में जो है प्रिया कुमारी, प्रिया दीदी जो है वो डीडी न्यूज़ लेकर आती है हमारे लिए, ठीक है, डीडी न्यूज़ लेकर आती है दीदी जो है, प्रिया दीदी वो न्यूज़ लेकर आती है। राजेश मल्होत्रा जो है फ्रेंड्स आप लोगों को याद रखना पीआईबी के बने हैं, पीआईबी के, या आप लोगों को बिल्कुल याद करवा दिया, सपने में भी आप लोगों को जो है प्रिया कुमार और राजेश मल्होत्रा याद रहने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में हम लोग आगे बढ़ते हैं यहाँ पर में, ठीक है। ये भी आप लोगों को स्लाइड मिल जाएंगी। भारत के संविधान की उद्देशिका में, प्रस्तावना के अंदर में जो हमारी प्रियम्बल है उसमें कितने प्रकार के न्याय की बात की गई है, ठीक है। अगर आपको प्रियम्बल याद है तो आप लोग आराम से कर पाओगे इसको। प्रियम्बल अगर आप लोगों को याद है तो, कितने लोगों को प्रियम्बल याद है, ठीक है। हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी धर्मनिरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय, सामाजिक, आर्थिक, ठीक है, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय, ठीक है, सोशल, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल जस्टिस दिलाएंगे हम लोग। तीन प्रकार का दिया गया है यहाँ पर में, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय। तो कितने प्रकार के न्याय की बात की गई है उसके अंदर में? उसमें तीन प्रकार के न्याय की बात की गई है, ठीक है। लिख दो जल्दी से आप लोग कमेंट बॉक्स के अंदर में कौन कौन से न्याय की बात की गई है, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय, ठीक है। केवल जो है फ्रेंड्स यहाँ पर में 30 बच्चे बचे हैं हमारे 197 होने के अंदर में 1,97,000 का। तो जल्दी जल्दी से जितने भी लोग हैं शेयर कर दीजिए हर जगह पे, और teaching pariksha चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे हम आप लोग, ताकि जो है हम लोग हमारे सेशन के बीच में ही हम लोग 1,97,000 का जो हमारा परिवार है वो हम लोग बन जाए। यहाँ पर में सभी लोग जल्दी जल्दी से शेयर कर देंगे और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लेंगे, ठीक है। बाकी हम लोग हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। और भी मेरे पास में बढ़िया बढ़िया से आप लोगों के क्वेश्चन है जो आप लोगों को पता होने ही चाहिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पर में। एक क्वेश्चन पॉलिटी का और है जो मुझे लगता है कि आप लोगों के एग्जाम के अंदर में पूछे जाने की संभावना बनती है। अगर आपका कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग अच्छी है तो आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाओगे। तो तीन प्रकार के न्याय की बात की गई है, वो आप लोगों ने कमेंट में लिख दिया है, ओके। तो देख सकते हो आप लोग, हम यहाँ पर में न्याय की बात, जस्टिस, सोशल, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल जस्टिस, प्लीज याद रखेंगे आप लोग। देखो यहाँ पर मैं आप लोगों के लिए लगा भी दिया है, ठीक है। सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय हम लोग देंगे। तो तीन प्रकार के न्याय की बात की गई है। नाउ अब इस क्वेश्चन को देखो आप लोग, कितना बढ़िया क्वेश्चन है, ठीक है। बाकी इनमें ये तो दिख रहा है ना आपको, इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ the above दिख रहा है आपको। तो यहाँ पर मैं आप लोग देखिए इस क्वेश्चन को, ठीक है। भारत के संविधान की प्रस्तावना में भारत को किस रूप में घोषित किया गया है? भारत जो एक सोवरेन डेमोक्रेटिक रिपब्लिक है। सबसे बेस्ट वाला आंसर लगाना है आप लोगों ने, ध्यान से देखना, गलती नहीं करनी है आप लोगों ने, ठीक है। सबसे बेस्ट वाला आंसर लगाना है। सोशलिस्ट डेमोक्रेटिक रिपब्लिक है, ठीक है। सोवरेन, सोशल, सेक्युलर और डेमोक्रेटिक रिपब्लिक है हमारा भारत। क्या है? तो देखिए हमारा भारत सार्वभौमिक है। हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, ठीक है, सार्वभौमिक सोवरेन है हमारी कंट्री। यहाँ पर मैं आप देखो, हम सोवरेन है, सोशलिस्ट है, सेक्युलर भी है, डेमोक्रेटिक है और रिपब्लिक भी है हम लोग, ठीक है। हम लोग समाजवादी है, ठीक है, पंथ निरपेक्ष है और संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न है, सार्वभौमिक, जिसका मतलब कि बाहर का कोई व्यक्ति हमारे ऊपर में हुक्म नहीं चला सकता। कल जाके अमेरिका हमको कुछ ये नहीं बोल सकता कि ये ऐसा करना है, वैसा करना है, ये करो वो करो करके। हम खुद मुख्तार है, सार्वभौमिक है हम लोग, ठीक है। तो सार्वभौमिक है, समाजवादी लोग हैं हम लोग, ठीक है, सोशलिस्ट है जो बाद में जोड़ा गया, सेक्युलर शब्द को जोड़ा गया बाद में, पंथ निरपेक्ष या धर्मनिरपेक्ष आप लोगों का, डेमोक्रेटिक है और रिपब्लिक भी हम लोग, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक है हम लोग यहाँ पर में। तो आंसर आप लोगों का हो जाएगा यहाँ पर में ऑप्शन नंबर सी आप लोगों का। तो ये याद रखेंगे आप सभी लोग, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के अंदर में आप लोगों से पूछ सकते हैं ये कि कैस किस प्रकार का है हमारा देश, ओके। तो ये थोड़ा सा आप लोगों ने याद रखना है इस पॉइंट को, एग्जाम के अंदर में आप लोगों से बन सकता है। नेक्स्ट पॉइंट की तरफ में हम लोग यहाँ पर में आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। एक जो क्वेश्चन आप लोगों का था, जो करंट अफेयर से रिलेटेड क्वेश्चन है आपका, करंट अफेयर्स के अंदर में आप लोगों से बेसिकली मुझे लग रहा है कि ये हो सकता है कि आप लोगों से पूछ ले। एक क्वेश्चन है, इस which of the following state government has launch a campaign Samagra Shiksha Abhiyan to make daughters of under privilege classes capable of self reliant. Samagra Shiksha Abhiyan की शुरुआत की है ताकि जो वंचित वर्ग है, वंचित, ठीक है, चित नहीं, वंचित, वंचित वर्ग मतलब या जो जिनको छोटे दर्जे का माना जाता है, उन वर्ग के जो बच्चियां है उन लोगों को आप क्या दे सके, उन लोगों को आप लोग यहाँ पर में जो है फ्रेंड्स एजुकेशन दे सके, ठीक है, उनको आत्मनिर्भर बना सके, उनको काफ़ी सारी ट्रेनिंग्स वगैरह दे सके। तो याद रखना है आप लोगों ने फ्रेंड्स, उत्तर प्रदेश सरकार ने इसको लॉन्च किया है। तो ये क्वेश्चन बन सकता है कि वंचित वर्ग की बेटियों को सक्षम और आत्मनिर्भर बनाने के लिए समग्र शिक्षा अभियान किसने स्टार्ट किया है, तो ये स्टार्ट किया है आप लोगों का फ्रेंड्स, ठीक है, उत्तर प्रदेश सरकार ने, ठीक है। चलिए 20 लोगों की कमी है यहाँ पर मैं, 20 लोग जल्दी जल्दी से सारे के सारे लोग एक बार शेयर मार दीजिए फ्रेंड्स, ताकि जो टारगेट है, जो मेहनत है, अगर आप लोगों को पसंद आ रही है तो आप लोग जो है इसको ये कर सकते हो, अपने दोस्तों के साथ में जो है वो शेयर करके जो है इसको वो कर सकते हो आप लोग। जल्दी जल्दी से करते रहेंगे आप लोग यहाँ पर में like and share. Next question की तरफ में हम लोग आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर मैं फ्रेंड्स आप लोगों का जो अगला क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर में है, ठीक है, इसका आंसर तो आपका ऑप्शन नंबर ए था, उत्तर प्रदेश था, ये याद रख लिया आप लोगों ने। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का है कि the size of state legislative council can not be more than blank of membership of state legislative assembly. आपको पता है फ्रेंड 6 राज्य ऐसे हैं जहां पर में विधान परिषद भी है। विधान परिषद, उन विधान परिषद वाले राज्यों के नाम बताइए, बहुत इंपॉर्टेंट है। विधान परिषद वाले राज्यों के नाम बताइए, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। विधान परिषद कौन से 6 राज्यों के अंदर में विधान परिषद है आप लोगों की, सभी लोगों को आंसर करना है, विधान परिषद वाले राज्य, ठीक है। तो आप लोगों का यहाँ पर में विधान परिषद जो है कौन कौन से, मेरे साथ साथ में सभी लोग दोहराते रहेंगे, ठीक है। एक तो है यूपी में, ठीक है, बिहार के अंदर में है यूपी, बिहार, ठीक है, उसके बाद में महाराष्ट्र और उसके नीचे वाला कर्नाटक, ठीक है, कर्नाटका, फिर आंध्र प्रदेश और तेलंगाना, आंध्र प्रदेश तेलंगाना। आप लोगों को कई जगह पे देखने के लिए मिलेगा कि जम्मू कश्मीर में भी है, जम्मू कश्मीर में नहीं है, ठीक है, जम्मू कश्मीर के अंदर में पहले थी, अब नहीं है। ये 6 राज्य ऐसे हैं, सभी के सभी लोग लिख देंगे कि कौन कौन से राज्य में विधान परिषद है विधानसभा के अलावा। लेकिन विधानसभा में मैक्सिमम सीट कितनी हो सकती है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बीपी बिहार की टेक्स्ट बुक्स के अंदर में भी दिया हुआ है। मैक्सिमम सीट कितनी हो सकती है उसकी, तो मान लीजिए कि किसी राज्य में, ठीक है, राज्य की विधानसभा में, लेजिस्लेटिव असेंबली में, विधानसभा के अंदर में, ठीक है, 300 सीट है मान लीजिए, तो इसका 1/3 मतलब 1/3, 1/3 जितना भी आएगा 100 हो जाएगा ये, तो मैक्सिमम इतनी सीट हो सकती है वहां पर में, ठीक है, मैक्सिमम तो 1/3 हो सकती है, ये याद रखना है आप लोगों ने, 1/3, 1/3। उस राज्य की विधानसभा की जितनी स्ट्रेंथ है, उस राज्य की विधानसभा की जितनी स्ट्रेंथ है, ठीक है, उसका 1/3 हो सकता है, ये आप लोगों को याद रखना है, 1/3 उस राज्य की विधानसभा का 1/3, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखना है आप लोगों ने, ठीक है। अच्छा, मान लो कि किसी राज्य का, मैं एक एग्जांपल देता हूं आप लोगों को, एक प्रैक्टिस क्वेश्चन दे रहा हूं। मान लीजिए कि किसी राज्य के अंदर में, मान लीजिए कि किसी राज्य के अंदर में आप लोगों का जो है मान लेते कि 150 है, 150 है, 150 जो है विधानसभा की स्ट्रेंथ है विधानसभा। तो आप मुझे बताओ कि इसके अंदर में मैक्सिमम कितने लोगों की हो सकती है, कितने लोगों की हो सकती है विधान परिषद, ठीक है, विधान परिषद कितने लोग हो सकते हैं विधान परिषद के अंदर में मैक्सिमम, ये भी आप लोग मेरे को बता देंगे। देखते हैं कितने लोग इसका आंसर कर सकते हैं यहाँ पर मैं। ओके, अब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वाला क्वेश्चन जो है फ्रेंड्स आपको कराने वाला हूँ, यूपी जूनियर की एग्जाम में पूछा गया था ये क्वेश्चन, बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप लोगों का, ध्यान से समझेंगे आप लोग। यूपी जूनियर की एग्जाम के अंदर में आया था ये क्वेश्चन आपका। किसी राज्य में विधान परिषद की स्थापना या समाप्ति का प्रावधान भारत के कौन से आर्टिकल में है? आपको पता होगा कि केवल 6 ही राज्य ऐसे हैं जिनके अंदर में विधान परिषद है, बाकी राज्य के अंदर में नहीं है। तो ऐसा कौन सा जो है आप लोगों को बताना है, ऐसा कौन सा वाला है यहाँ पर में जो आर्टिकल जो विधान परिषद को बना भी सकता है और हटा भी सकता है यहाँ पर में, ठीक है। 10 और जल्दी जल्दी से शेयर मारो फ्रेंड्स सभी लोग। तो किसी राज्य में विधान परिषद की स्थापना और समाप्ति का प्रावधान भारतीय संविधान के आर्टिकल नंबर 169 के अंदर में, ये आप लोगों को याद रखना है, आर्टिकल नंबर 169 के अंदर में। देखो मैं आप लोगों को बताता हूँ क्या चीज है ये। आर्टिकल नंबर 168 से स्टार्ट करो आप लोग। 168 बोलता है कि भाई विधानमंडल होगा हर राज्य में, विधानमंडल, विधानमंडल, विधानमंडल किस किस से बना हुआ होगा? विधानसभा, ठीक है, विधानसभा, विधानसभा, वहां उस राज्य का गवर्नर, और अगर उस राज्य के अंदर में अगर उस राज्य के अंदर में विधान परिषद है तो विधान परिषद, इन तीनों से मिलकर जो है उस राज्य का विधानमंडल बनेगा, उस राज्य का, ठीक है, लेजिस्लेचर बनेगा, विधानमंडल बनेगा। लेकिन किसी राज्य में विधान परिषद बनाना है या हटाना है वो वाला डील करता है आर्टिकल नंबर 169, ठीक है, 169, ये याद रखना है आप लोगों ने, ये डील करता है आर्टिकल नंबर 169, इस चीज से डील करता है। उसके बाद में अगर मैं बात करूं आप लोगों से फ्रेंड्स यहां पर मैं इस आर्टिकल नंबर 170 की, तो विधानसभा में कंपोजिशन क्या होगा, कौन विधानसभा का मेंबर बन सकता है, विधानसभा का कंपोजिशन, कंपोजिशन, कंपोजिशन मतलब उसकी रचना, ठीक है, उसकी संरचना, कंपोजिशन, ये याद रखेंगे आप लोग। विधानसभा की कंपोजिशन जो है ये आप लोगों का आर्टिकल नंबर 170 में दी गई है। 171 भी बता देता हूँ, आर्टिकल नंबर 171 में विधान परिषद की जो कंपोजिशन है वो दी गई है कि कौन कौन उसके मेंबर बन सकते हैं, कंपोजिशन और उसके बारे में जानकारी।
ठीक है, कौन उसका मेंबर विधान परिषद का बन सकता है, वो आर्टिकल नंबर 171 में दी गई है। बट बात यह है कि स्थापना करना और समाप्त करना ये आपका आर्टिकल नंबर 169 के अंदर में दिया हुआ है। ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट था फ्रेंड्स, इसी वजह से पूरा आप लोगों को डिटेल के अंदर में मैंने इसको बता दिया है। और जैसे कि मैं यहाँ पर मैं देख पा रहा हूँ आप लोगों का, ठीक है, करीब यहाँ पर मैं जो है फ्रेंड्स 4300 से 4300 से ज़्यादा बच्चों ने यहाँ पर मैं लाइक कर दिया है। तो एक बार शेयर भी ज़रूर करते रहेंगे आप सभी लोग, ताकि फ्रेंड्स ऐसे ही हम लोग यहाँ पर मैं हमारे जो सेशंस है उसको आगे बढ़ाते रहे और आगे में भी मैं आप लोगों को ऐसे ही पढ़ाता रहूँ। ठीक है, तो ये आप लोगों का क्वेश्चन था, इसको आप लोगों ने पढ़ लिया होगा अच्छे से, I hope याद हो गया होगा आपको। इसमें किसी को कोई डाउट? ठीक है, पूरे आर्टिकल्स जो है फ्रेंड्स उसकी लिस्ट भी मैं आप लोगों को ऐप पर दे दूंगा, ऐप से आप लोग उसको पढ़ सकते हो। इस क्वेश्चन का आंसर कीजिए आप लोग। आपको पता है कि जो गवर्नर होता है, हर राज्य में गवर्नर होता है, बट कई बार क्या होता है कि एक ही गवर्नर को एक से ज़्यादा राज्य के अंदर में, जैसे कि आनंदीबेन पटेल का हुआ था कुछ समय पहले, ठीक है, आनंदीबेन पटेल यहाँ की भी, उत्तर प्रदेश की भी और मध्य प्रदेश की भी गवर्नर थी। तो फ्रेंड्स एक से ज़्यादा राज्य का जब गवर्नर आपको बनाया जाता है, एक से ज़्यादा राज्य का, तो फिर जो अलाउंसेस है, जो उनकी सैलरी वगैरह है, वो कौन देगा? ठीक है, तो ये प्रश्न उठता है, कई बार उठता है फ्रेंड्स लोगों के सामने कि भाई जो अलाउंसेस है, अगर एक ही व्यक्ति को दो राज्य का बना दिया जाए गवर्नर, वैसे तो गवर्नर के पास में ऐसा बहुत ज़्यादा कुछ एज सच काम नहीं होता है यहाँ पर में, ठीक है, कि भाई गवर्नर जो है वो उसको बहुत ज़्यादा पैसा दिया जाए, लेकिन फिर भी जितना भी दिया जाता है उसमें भी फ्रेंड्स आप लोगों को ये बताना है, ठीक है, कि उसके पैसे का बंटवारा कैसे होगा। तो पैसे का बंटवारा जो है फ्रेंड्स याद रखना है आप लोगों ने, ठीक है, ये डिसाइड करेगा आपका कौन, राष्ट्रपति। राष्ट्रपति डिसाइड करेंगे यहां पर में कि कितने प्रपोर्शन में एक राज्य कितना देगा और दूसरा राज्य कितना देगा। जनरली क्या होता है 50-50 बांट लिया जाता है, लेकिन फिर भी अगर मान लो राष्ट्रपति चाहे तो वो प्रपोर्शन को डिफरेंट कर सकते हैं, ठीक है, राष्ट्रपति चाहे तो राष्ट्रपति क्या कर सकते हैं, राष्ट्रपति चाहे तो उसको डिफरेंट कर सकते हैं कि भाई हम जो है उसको 40% तुम दो, 60%, डबल सैलरी नहीं मिलेंगी, एक ही सैलरी मिलेंगी, ये भी याद रखना है आप लोगों ने, ठीक है। चलिए, तो राष्ट्रपति डिसाइड करते हैं। नाउ एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन आप लोगों के सामने है फ्रेंड्स, यहां पर मैं राज्यपाल को पद व गोपनीयता की शपथ कौन दिलाता है? राज्यपाल को पद और गोपनीयता की शपथ कौन दिलाता है, ये आप लोगों को बताना है। राज्यपाल को पद और गोपनीयता की शपथ कौन दिलवाता है, ये आप लोग बताएंगे जल्दी जल्दी से। Who administered the oath of office and secrecy of governor? तो गवर्नर के पद की कौन दिलाता है, ये बताएंगे आप सभी लोग।
जी। तो देखिए फ्रेंड्स, जिस भी राज्य का गवर्नर बनाया गया है उस राज्य का हाई कोर्ट, उस राज्य का जो हाई कोर्ट है, ठीक है, उस राज्य के हाई कोर्ट का जो चीफ जस्टिस होगा वो शपथ दिलाएगा, ना कि राष्ट्रपति। देखो अपॉइंट कौन करता है? अपॉइंट करता है, ठीक है, राष्ट्रपति, प्रेसिडेंट करेगा अपॉइंट, राष्ट्रपति अपॉइंट करेगा, लेकिन शपथ कौन दिलाएगा? तो उस राज्य का हाई कोर्ट का जो चीफ जस्टिस है वो दिलाएगा शपथ। ये याद रखना है आप लोगों ने फ्रेंड्स, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है आप लोगों का। ओके, तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आप लोगों से एग्जाम के अंदर में पूछा जा सकता था वो मैंने आप लोगों को यहाँ पर मैं बता दिया, ठीक है। याद रखनी है ये चीज़ आप लोगों ने हमेशा हमेशा, हो सकता है कभी भी आप लोगों से एग्जाम के अंदर में किसी भी रूप में आप लोगों से पूछ ले। ओके now friends, आप लोगों से मैं एक सवाल यहाँ पर मैं पूछना चाहूंगा, ठीक है, इसका आंसर आप लोग देख सकते हो फ्रेंड्स, सी है, चीफ जस्टिस। अच्छा, राज्यपाल को अगर अपना इस्तीफा देना है तो किसको देगा? राज्यपाल को अगर इस्तीफा देना है तो राष्ट्रपति के पास ही भेजेगा वो, क्योंकि राष्ट्रपति ने ही उसकी अपॉइंटमेंट की है, इस वजह से, ठीक है। चलिए नाउ इस क्वेश्चन का आंसर जो है फ्रेंड्स सभी लोग देंगे मुझे यहाँ पर मैं जल्दी जल्दी से, यहाँ पर मैं सभी लोग जितने भी लोग यहाँ देख रहे हैं सभी लोग जो है इस क्वेश्चन का आंसर देंगे कमेंट बॉक्स के अंदर में, सभी के सभी लोग। और जैसे कि मैं यहाँ पर मैं आप लोगों से देख पा रहा हूँ, ठीक है, कंटिन्यूअसली 4400 से ज़्यादा लाइक्स हो चुके हैं फ्रेंड्स आप लोगों का, और आप लोगों ने तो बिल्कुल आज एकदम गदर मचा दिया है। 19, ठीक है, मिनट से भी ज़्यादा का एवरेज वॉच टाइम है आप लोगों का आज का, मतलब बिल्कुल एकदम भाई ये आंसर आप लोगों ने करना है, ठीक है। और इसके अलावा मैं आप लोगों से जो है 2-3 क्वेश्चन जल्दी से पूछ रहा हूँ, ये सारे के सारे क्वेश्चन के आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में मुझे दोगे। इसके अलावा मैं आप लोगों से पूछ रहा हूँ फ्रेंड्स कि आपको बताना है कि भाग नंबर जो 4 है आप लोगों का वो किस चीज़ से डील करता है, भाग 4 किस चीज़ से डील करता है, ठीक है, ये आप लोग मेरे को बताएंगे भाग 4 किस चीज़ से डील करता है। देखिए कितने लोग इसका आंसर कर पाते हैं कमेंट बॉक्स के अंदर में, यहाँ पर मैं पता तो चले, ठीक है। उसके बाद में फ्रेंड्स एक और मैं आप लोगों से क्वेश्चन यहाँ पर मैं पूछना चाहूंगा जो हम लोगों ने आज किया है, जिस बच्चे ने भी देखा होगा लेक्चर अच्छे से वो इसका आंसर अच्छे से कर ही पाएगा पूरा का पूरा, है ना। आपको बताना है फ्रेंड्स कि जो बलवंत राय मेहता कमेटी है, बलवंत राय मेहता, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, पंचायती राज से रिलेटेड है बलवंत राय मेहता कमेटी, ये कौन से साल बनाई गई थी, इसका ईयर बहुत इंपॉर्टेंट है, बिहार के काफी सारे एग्जाम्स में आ चुका है और अलग अलग और भी एग्जाम्स के अंदर में आप लोगों से पूछा जाता है, तो इसको भी आप लोगों ने थोड़ा सा याद रखना है, ठीक है, तो प्लीज इसको याद रखेंगे आप लोग। इसके अलावा जो है फ्रेंड्स आप लोगों से मैंने एक सवाल पूछा था, ठीक है, एवी कल्चर का, तो आप लोग मुझे बताएंगे एवी कल्चर किस चीज़ से रिलेटेड है, एवी कल्चर। और जितने भी लोग देख रहे हैं मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि आपको ये सारी की ये पूरी पीडीएफ जो है ये आपको teaching pariksha ऐप पे मिल जाएंगी, तो ऐप को आज डाउनलोड जरूर कर लीजिए सभी के सभी लोग, ऐप को डाउनलोड सभी लोगों ने कर लेना है। ओके, ऐप को डाउनलोड कर लेंगे ताकि आप लोगों को ये सारे का सारे जो चीज़ें हैं वो आप लोगों को वहाँ पर में मिल जाए, ठीक है। ऐप को डाउनलोड कर लेंगे आप लोग। इस क्वेश्चन का आंसर कीजिए, आप सारे के सारे क्वेश्चन को आंसर कीजिए अच्छे से कमेंट बॉक्स में। मैं आप लोगों के कमेंट्स का इंतजार करूंगा, देखूंगा कि कितने लोगों ने यहाँ पर मैं कमेंट्स में आंसर्स किए हैं।
teaching pariksha जो चैनल है फ्रेंड्स, इसको सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। दानिश शेख टेलीग्राम ग्रुप है, उसको भी ज्वाइन कर लेना आप लोग, DANISH SHEIKH। इसके अलावा teaching pariksha चैनल है, teaching pariksha, teaching pariksha, ठीक है, टेलीग्राम के ऊपर में सर्च करोगे आपको मिल जाएगा दानिश शेख और teaching pariksha, ये दो टेलीग्राम ग्रुप है, इसको ज्वाइन कर लेंगे। अगर आप लोगों को कोई भी दिक्कत आ रही है teaching pariksha के साथ में आप जुड़ना चाहते हो तो 7611101101 इस पर कॉल कर सकते हो, या 969969788844 इस नंबर के ऊपर में भी आप लोग कॉल कर सकते हो, ठीक है। हैवी डिस्काउंट चला हुआ है यहाँ पर मैं आप लोगों का। जी हाँ, जो आपका टेस्ट है वो होगा आप लोगों का टेस्ट। टेस्ट के लिए क्या करना है आपको बता देता हूँ मैं। ऐप में जाना है आप लोगों ने, ऐप में, ठीक है, ऐप के अंदर में, ऐप में जाकर आपको जाना है स्टोर में, यहाँ पर मैं नीचे में यहाँ पर मैं आपको दिखेगा स्टोर। जैसे ही ऐप में ओपन करूंगे यहाँ पर मैं आपको दिखेगा स्टोर। स्टोर फ्री है test, don't worry, test free है। स्टोर में जाओगे यहाँ पर मैं खुलेगा। जो लोग, जिन बच्चों ने कोर्स नहीं लिया उनके लिए बता रहा हूँ, जिन लोगों ने लिया हुआ है कोर्स उनको तो ऐसे ही मिल जाएगा, मतलब ऐसी नोटिफिकेशन आ जाएगा डायरेक्टली आप लोगों को, ठीक है, आधे घंटे के अंदर में। जिन लोगों ने नहीं लिया उनकी बात कर रहा हूँ, वो जाएंगे यहाँ पर मैं बिहार का सर्च करेंगे, बिहार, ठीक है, बिहार 7th phase वाला सर्च करना, इसमें लिस्ट में आपको मिलेगा bihar 7th phase, उसके अंदर जाना और उसके अंदर जाके आप कंटेंट ढूंढना, कंटेंट कहाँ लिखा हुआ है, कंटेंट ऐसा कहीं तो भी लिखा हुआ होगा कंटेंट, उसके अंदर जाने के बाद में कंटेंट ढूंढना, ऐप को छेड़ो, जाके अंदर में छेड़ो, सबसे पहला ही वाले में मैं आपके लिए टेस्ट डाल दूंगा, सबसे पहले ही वाले में, सबसे फर्स्ट में ही डाल दूंगा टेस्ट और पीडीएफ दोनों सबसे फर्स्ट में, सबसे ऊपर रखूंगा, ताकि आप लोगों को जो है फ्रेंड्स ढूंढने में ज्यादा तकलीफ ना हो करके, ठीक है, सबसे ऊपर में ही रख दूंगा मैं आप लोगों के लिए, ठीक है, सबसे ऊपर में ही रख देंगे हम लोग इसको, तो आप लोगों ने टेंशन नहीं लेना है, ठीक है। तो आप क्या करोगे, teaching pariksha ऐप डाउनलोड कीजिए, स्टोर में जाइए, बिहार में bihar 7th phase वाला जो कोर्स है वो ढूंढना है आपने, फ्री रहेगा, टेस्ट फ्री रहेंगी, don't worry, tension नहीं लेना है आप लोगों ने, फ्री है टेस्ट, ठीक है, टेस्ट फ्री है, बट उसको कहीं ना कहीं तो रखना पड़ेगा ना, तो वो उसको उसके अंदर में रख दे रहे ताकि पेड वाले बच्चे भी उसको अटेम्प्ट कर सके वहां पर में अच्छे से। उसमें bihar 7th phase में जाना है, फिर उसमें जाने के बाद में आपको कहीं तो भी कंटेंट दिखेगा, कंटेंट के ऊपर में क्लिक करोगे, सबसे ऊपर में ही कंटेंट में सबसे ऊपर में रख दूंगा मैं, ठीक है। अभी बज रहे हैं 2:09, मेरे को आप 20 मिनट का समय दीजिए फ्रेंड्स, जल्दी से जल्दी मैं यहाँ से जैसे ही आपका लेक्चर खत्म होता है मैं पहली फुर्सत में आप लोगों की टेस्ट बनाता हूँ, ठीक है, अपनी टीम के साथ में मिलकर। तो सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का यहाँ पर मैं, आपको अगर सेशन पसंद आया है तो अपने दोस्तों के साथ में जहाँ जहाँ भी आप शेयर कर सकते हो वहाँ शेयर जरूर करेंगे फ्रेंड्स। teaching pariksha चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। संडे के दिन जैसे ही हमारे जो है फ्रेंड्स 2 लाख सब्सक्राइबर्स यहाँ पर में कंप्लीट हो जाएंगे, उसके बाद में हम लोग जो है संडे के दिन एक बड़ी वाली मैराथन लेंगे, उसमें सभी लोगों ने तैयार रहना है, ठीक है, सभी लोगों ने, ठीक है। तो सभी लोग सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। मिलते हैं हम लोग हमारे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए thank you very much friends, take care and bye. अच्छा, और कॉन्ग्रेचुलेशंस आप लोगों को फ्रेंड्स, 1,97,000 का जो आंकड़ा है वो हम लोगों ने अचीव कर लिया है, तो आप सभी लोगों को बहुत बहुत शुक्रिया, ठीक है। और इसके अलावा मैं आपको बता दूं, आप लोगों ने जो आज गदर मचाया है उसका एक प्रूफ आपको दिखाना चाहूंगा मैं, ठीक है। शशि सर ने जस्ट मेरे साथ में शेयर किया है, तो मैं आप लोगों के साथ में एक खुशखबरी आपके साथ में शेयर करना चाहूँगा।
एक बहुत बड़ी खुशखबरी शशि सर ने अभी जस्ट मेरे साथ में शेयर किया है, ठीक है, तो मैं आप लोगों के साथ में भी शेयर करना चाहूँगा। एक बहुत अच्छी खबर है, ठीक है। यूट्यूब के ऊपर में यूट्यूब ने इस वीडियो को, ठीक है, इस वीडियो को bpsc लिखने पर फर्स्ट रैंकिंग के ऊपर में रखा है। आप इनकॉग्निटो में देख सकते हो, इनकॉग्निटो मोड के अंदर में जाकर सर्च किया है शशि सर ने और ये फर्स्ट रैंक कर रहा है हमारा वीडियो, ये जो अभी चल रहा है लाइव टॉप पे bpsc लिखने, सिर्फ bpsc लिखने के ऊपर में भी। तो आप सभी लोगों का तहे दिल से बहुत बहुत शुक्रिया, thank you very much sir, ठीक है। और बाकी लोगों का भी बहुत बहुत शुक्रिया जो भी लोग यहाँ पर मैं इस सेशन को सफल बनाने में जिन्होंने यहाँ पर मैं अपना योगदान दिया है, ठीक है। तो thank you very much. ऐसे ही हम लोग आगे में गदर मचाते हैं। यूट्यूब को भी समझ में आ गया है कि भाई कहाँ पर मैं कौन से सेशन को जो है वो आगे बढ़ाना है, ठीक है। चलो thank you very much आप सभी लोगों को। बाकी आप लोग अपने दोस्तों के साथ में शेयर करते रहेंगे। तो कॉन्ग्रेचुलेशंस एक बार फिर से, bye, God bless you all. मिलते हैं हमारे नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.